यह वीडियो साइन्स क्लास एट का चैप्टर नंबर वन है और अब हम पढ़ रहे हैं अपना यह चैप्टर और यह चैप्टर है क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे इसमें जो भी क्वेशन एंसर आते जाएंगे उसको हम लोग पारे में आपको यहां पर बहुत सारी चीज़े पढ़ाई गई है तो उन्होंने बहुत सारे जो खेती के आउजार है जिस्ते की खेती किया दता है उसको उन्होंने अपने अंकल के घर में देखा You have learned that all living organisms require food आप जानते हैं कि जितने भी living organism है उनको क्या चाहिए अपने जीवन को चलाने के लिए food चाहिए क्योंकि जो उनको energy चाहिए वो कहां से मिलता है food से ही मिलता है यदि किसी organism को food ना मिले तो वो क्या हो जाएगा जीवित नहीं रहेगा Plants can make their food themselves, can you recall how green plants synthesize their own food तो आप देख सकते हैं यहां से question आते जाएगा आपका कि plant क्या करता है अपना भोजन स्वयम बनाता है इसलों उसको बोलते हैं autotroph दूसरा जो animal है वो अपना भोजन स्वयम नहीं बनाता वो अपने भोजन के लिए किस पर निरभर होता है? plant पर निरभर होता है उसको हमनों बोलते है heterotroph इसके बाद next है कि plant अपना भोजन कैसे बनाता है तो plant अपना भोजन photosynthesis के द्वारा बनाता है तो आप देख सकते हैं plant अपना भोजन कैसे synthesize करता है photosynthesis के द्वारा मतलब plant जो है inorganic substances को use करता है जैसे कि वो sunlight को use करेगा CO2 को use करेगा H2O को use करेगा और उससे क्या बना देगा उससे वो अपना भोजन बनाएगा तो यहाँ पर आप देखेंगे यह सारे क्या है यह सारे abiotic factors है यानि कि जो nature में non living things है वो है उसी से plant क्या करता है अपना भोजन बनाता है और इसी पर फिर जितने भी living things है other living things है वो क्या है living organisms वो इसी पर dependent है यानि कि जितने भी other living organism है वो किस पर dependent है Plants dependent है अपने भोजन के लिए Animals including humans cannot make their own food यानि कि Animals अपना भोजन स्वैम नहीं बना सकते हैं उनको किस पे निर्भर रहना पड़ता है? Plants पर तो जो plant भोजन बनाते हैं उन्ही को वे क्या करते हैं? Consume करते हैं और अपने energy demand को पूरा करते हैं So where do animals get their food from? तो animals get their food from plants Plants photosynthesis के दौरा भोजन बनाएंगे और उस भोजन वही जो plant है उसको कौन consume करेगा? Animals जैसे कि आप जो सबजी खाते हैं चावल खाते हैं, दाल खाते हैं वो सब कहां से आता है? वो सब plants से आता है तो आप बोलेंगे कि बहुत सारे लोग non-wage खाते हैं तो वो तो plants से नहीं आता लेकिन जो non-wage है मान लिजे कि जो non-wage आप खा रहे हैं मुर्गा खा रहे हैं तो वो मुर्गा आखिर किस चीज को खा रहा है? वो भी plant को ही खा रहा है मतलब कि जो plant का चीज है वो ही चीज वो खा रहा है मुर्गा और मुर्गा को फिर other animals खा रहे हैं इसका मतलब ultimately सारे लोग किस पर dependent हैं plants पर ही dependent हैं बट first of all why do we have to eat food? तो यहाँ पर सबसे पहला question आया कि हम लोग food क्यों चाहिए? तो हमारे body में जितने सारे functions हो रहे हैं उसको चलानी के लिए आपको क्या चाहिए? energy चाहिए और energy कहां से मिलता है? food, food से that's why we need food तो यहाँ पर आप इसका answer इस प्रकार से कर सकते हैं You already know that the energy from food is utilized by organism for carrying out their various body functions such as digestion, respiration and excretion we get our food from plants or animals or both तो यहाँ से आप इसका answer कर सकते हैं कि जो भी organism है उसको various body के function को चलाने के लिए जैसे कि digestion हो गया, respiration हो गया, excretion हो गया और body के growth के लिए भी क्या चाहिए? energy चाहिए और यह जो energy है वो कहां से मिलता है? food से मिलता है that's why we need food फिर से सुन लिजी है, हमारे body भी जितने भी functions हो रहे हैं उसके लिए energy चाहिए हमारे body का जो growth हो रहा है उसके लिए energy चाहिए और वो सारा चीज, energy कहां से मिलता है food that's why animals need food animal को क्या चाहिए? food चाहिए ठीक है, इसी प्रकार से plants को भी food चाहिए लेकिन plants अपना food क्या करता है? सोयम बना लेता है तो अब यहां से नया question है कि from where do we get our food हम लोग जो food लेते हैं वो कहां से food लेते हैं तो सबसे पहला हो गया plant और animals तो जो humans हैं वो अपना food कहां से लेते हैं plant से लेते हैं या फिर animals animals कहने का क्या मतलब हो गया? जो non-wage आप खाते हैं वो क्या हो गया? animals हलाकि जो वो जो animals जो हम लोग खाते हैं वो भी किस पे निर्भर है? plant पे ही निर्भर है ultimately इसका मतलब क्या हो गया? कि जितने भी living जितने भी animals हैं वो किस पे निर्भर है? लिए प्लांट पे और प्लांट किस पनिर्वह तो प्लांट नीचर पनिर्वर एस प्रकार तो यहां पर आगे बढ़ रहे हैं तो आगे देखेंगे आप वहुत व्यक्ता प्राइफ हो ईफ तो आप जान रहे हैं कि हमारा मनुश्यों का जनसंख्या क्या हो रहा है लगातार बढ़ रहा है तो उस बढ़ते हुए जनसंख्या में यदि फूड का प्रोडक्शन को ना बढ़ाये जाए तो काम नहीं चलेगा इसलिए बोलता है पड़ेगे क्या कि आपको कारे करना पड़ेगा तो पहला हो गया रिगूलर प्रोडक्शन प्रोपर के फूड के डिमांड को पूरा करनी के लिए तो यह सब question answer आपको याद करते जाना है जो भी question आएगा आप exam उसको असानी से फिल कर सकते हैं इसके बाद आप देख सकते हैं agricultural practices इसके बारे में बताया गया मतलब खेती के बारे में पूरा विस्तित यहां पर बताया गया है तो आप देख सकते हैं till 10,000 BC people were nomadic people क्या थे nomadic थे they were wandering in groups from place to place in search of food and shelter तो nomadic word आए कि nomadic का meaning क्या होता है तो nomadic वे लोग होते हैं या फिर वे लोग होते थे ऐसा ही बहुत सकते हैं जो कि food के लिए और shelter के लिए food मतलब भोजन और shelter मतलब आवाज के लिए एक जगह से दूसरे जगह wandering मतलब घूमा करते थे उन्हें हम लोग क्या बोलेंगे nomadic तो those people who were wandering in groups from place to place in search of food and shelter known as nomadic तो इस प्रकार से आप इसको answer कर सकते हैं तो प्रते एक line में आपको question मिल सकता है उसको एक answer हो सकता है उसको आपको करते जाना चाहिए ताकि कोई भी question पीछे मिल आप उसको answer कर सके that raw fruits तो जो nomadics थे वो क्या खाते थे raw fruits खाते थे and vegetables and started hunting for animals for food तो यहां से question आएगा कि जो nomadics थे वो खाते थे शुरू में तो सबसे पहले क्या खाते थे fruits पे निर भर थे vegetables पे निर भर थे और फिर उन्होंने धीरे-धीरे क्या किया सिकार करना सिकार करना सुरू किया animals को खाना सुरू कर दिया और उसके बाद later बाद में क्या हो गया they could cultivate land and produce rice wheat and other food crops thus was born agriculture उसके बाद धीरे-धीरे उन्होंने खेती करना सुरू किया rice लगाना सुरू किया wheat लगाना सुरू किया other food crops लगाना सुरू किया और इस प्रकार से agriculture का जनम हुआ जिसे हम लोग कहते है खेती when plants of the same kind are grown and cultivated at one place on a large scale it is called as इसको क्या कहा जाएगा तो it is called as a crop इसी को कहते है crop तो यहां से next question आता है what is crop crop किसी कहते हैं तो यह सब question आपको बहुत important है याद करते चलना है तो crop किसी कहते हैं इसका answer आप देख सकते हैं पूरा यह लिखा हुआ है when plants of the same kind एक ही प्रकार का plant plant of the same kind बस इतना साय याद रखना है आपको ज़्यादा याद नहीं रखना है plant of the same kind are grown and cultivated at one place इसको iKha place में एक ही प्रकार के प्लान को iKha place में जब ग्रो किया जाएगा खेती किया जाएगा, कल्टिवेट किया जाएगा लार्ज स्केल तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं क्रॉप जैसे कि आप जानते हैं वीट हो गया, वीट मतलब क्या हो गया, केहू हो गया for example, क्रॉप अफ वीट means that all the plants grown in a field are that of wheat मतलब crop of wheat, wheat क्या हो गया, crop हो गया इसी प्रकार से paddy क्या हो गया, crop हो गया you already know that crops are different types तो यहाँ से question आ गया, crops write down the different types of crops crops के अलग-अलग types को लिख ये तो पहला क्या हो गया, cereals जिसको हम लोग बोलेंगे अनाच, तो C, E, R, E, L is cereals है वो series S, E वाला नहीं है, यह cereals है दुसरा हो गया, vegetables, फिर क्या हो गया, fruits तो यह आपको याद कर लेना है, cereals, vegetables and fruits आप जानते हैं सबके बारे में these can be classified on the basis of the season in which they grow तो पहला तो हो गया, crop का क्या-क्या मतलब प्रकार हो गया, तो पहला क्या हो गया cereals, vegetables and fruits इसके बाद आप देख सकते हैं कि उसको और भी classify कर जा सकता है किस season भी वो grow कर रहे हैं उसके हिसाब से, India is a vast country the climatic condition like temperature, humidity and rainfall vary from one region to another तो यहाँ से question आ सकता है कि जो crop को हम लोग produce करते हैं उसके लिए क्या-क्या factors उसको कौन-कौन से factors प्रभावित करते हैं तो आप देख सकते हैं किसी area का temperature वहाँ कितना temperature होता है humidity वहाँ आर्दरता कितना होता है rainfall वहाँ बारिश कितना होता है और भी बहुत सारे factors है जो कि crop की production को प्रभावित करते हैं इसका क्या मतलब हुआ कि जो crop है उसके लिए खास उनको temperature चाहिए खास humidity चाहिए rainfall चाहिए तब उनका उत्पादन हो सकता है तो कुछ ऐसे plant है जिनको ज़्यादा rainfall चाहिए कुछ ऐसे plant है जो कि rainfall क्या चाहिए कम चाहिए तो उस प्रकार से उनको season wise भी लगाया जाता है कि season में ज़्यादा rainfall हो किसी season में आप जानते है कि rainfall ज़्यादा होगा किसी season में rainfall कम हो गया तो उस हिसाब से भी उनको क्या किया जाएगा लगाया जाएगा ताकि उनका production क्या हो बहुत अच्छा हो there is a rich variety of crop grown in different part of the country तो variety of crops को अलग अलग part of country में लगाया जाता है according to nature nature वहाँ का जैसा होगा climate जैसा होगा उस हिसाब से despite this diversity two broad cropping patterns can be identified तो season के आधार पर question आगया कि season के आधार पर कितने प्रकार की crops होंगे तो पहला crop हो गया खरीफ crop याद कर लेना है आपको और दूसरा क्या हो गया रभी crop basically दो यहां पर पढ़ाया गया है एक होता है जायद crop तो आप देख सकते हैं खरीफ crop तो यहां question क्या हुआ season के आधार पर crops को कितने भागों में बाटा गया है तो दो प्रकार से यहां पर बताया गया है two broad cropping patterns two broad group में बाटा गया है तो आगे classes में आप देखें कि कुछ अलग बढ़ाया जाएगा आपको तो खरीफ crop क्या हो गया तो crop which are sown in the rainy season are called खरीफ crop तो जब rainy season में जिसका उत्पादन किया जाता है जिस crop को उगाया जाता है cultivate किया जाता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं खरीफ crop the rainy season in India is generally from June to September तो खरीफ crop को कब लगाया जाता है जून से September तर जिसमें उदारन आपको याद करेना है paddy हो गया, maze हो गया, paddy मतलब धान हो गया, maze मतलब मेज क्या होता है मक्का, soya bean हो गया, groundnut, cotton और खरीफ crop तो खरीफ crop इतना VVI question है, इसको आपको याद कर लेना है कि खरीफ crop में कौन कौन आता है, उसके बार आप देख सकते हैं, ruby crop है the crops grown in the winter season, winter season में जो आ गया, उसको हम लोग क्या बलेंगे ruby crops are called ruby crops, their time period is generally from October to March तो October से March क्या हो गया, ruby crop, इसमें आप देख सकते हैं wheat है, gram, pea, mustard, gram मतलब चरना हो गया, पी मतलब मटर हो गया, wheat आप जानते हैं, mustard मतलब सरसो हो गया और भी बहुत सारे linseed आप देख सकते हैं, बहुत सारे उदारन हो सकते हैं, तो यह आप एकदम भीविया है, इसको याद कर लेना है besides these, pulses and vegetables are grown during summer at many places, तो pulses मतलब क्या हो गया, दलहन हो गया, और vegetables उसको summer में भी उगाया जाता है तो अब हम लोग पढ़ने वाले हैं, basic practices of crop production, तो यहाँ फिर से हम लोग वही line by line पढ़ेंगे, और यहाँ जो जो question आएगा, उसको हम लोग देखते जाएगे कुछ words भी आपको याद कर लेने चाहिए, क्योंकि आप Hindi language यूज करते हैं, बातचीत करने में, लेकिन आपको जो examination देना होता हुआ, वा English language में देना होता है तो वहाँ पर कुछ words याद रखेंगे, तो आसानी से आप question answer को कर सकते हैं cultivation of crops, तो यह जैसे देख सकते हैं, cultivation हो गया आपका, फिर activities हो गया, इस सब कुछ words चोटे-चोटे words आपको याद कर लेने चाहिए, धरे-धरे याद भी होते जाएगा, यदि आप बार-बार इसको देखेंगे, बार-बार इसको पढ़ेंगे तो cultivation of crops involves several activities undertaken by farmers over a period of time, तो आप जानते हैं कि cultivation में एक खास प्रकार के plant को यदि ग्रो कराने तो उसको हम लोग crop कहते हैं, और जब हम लोग crop का cultivation करते हैं, तो एक period of time होता है और उस period of time में मिट्टी को ठीक करना, मिट्टी में बीच को बोना, बीच को बोने से plant का बड़ा होना, फिर plant के harvesting तक बहुत सारे activities करने होते हैं, तो आप देख सकते हैं, cultivation of crop में बहुत सारे activities करने होते हैं, तो मैंने जिससे बताया आपको words याद करना होगा, cultivation of crops में क्या कर करने होते हैं, बहुत सारे activities करने होते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, you may find that these activities are similar to those carried out by a gardener or even by you, when you grow ornamental plants in your house, तो जब आप अपने घरों में ornamental plant लगाते हैं, या फिर एक gardener होता है, तो वो भी बहुत सारे activities करता है, plant को उगाने में, तो यहाँ पर एक word आगया, ornamental plant, तो य हो गया, सजावती पौधे, these activities or tasks are referred to as agricultural practices, तो इन ही को हम लोग क्या बोलते हैं, agricultural practices, तो कौन से practices, agricultural practices है, जो की plant को grow कराने में, crop को grow कराने में, उसके cultivation में use होते हैं, तो जो crop की cultivation में activities use होते हैं, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, agricultural practices, या इसी से आप answer कर सकते हैं, कि वे सारे practices, जो की किसी crop को cultivate करने के लिए use होते हैं, तो आपको कौन-कौन से word याद करने पड़ेंगे, आपको word याद करना पड़ेगा, यहाँ पर cultivation, तो cultivation यदि word आपको खेती, यदि word आपको याद है, तो आप इसका answer आसाने से कर सकते ह हैं, तो cultivation के लिए several activities को किया जाता है, और उन्ही को हम लोग क्या कहते हैं, उन्ही tasks को हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं, agricultural practices, तो यह आप इसका answer इस प्रकार से लिख सकते हैं, तो यहाँ यदि एक दू word आपको याद है, तो आसाने से इसका answer कर सकते हैं, these activities are listed below तो next question आ गया, what are the agricultural practices, और वही इस chapter में पूरा हम लोग को पढ़ना भी है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, one to seven आपको याद करना है, सबसे पहले क्या हो गया, preparation of soil, सबसे पहले हम लोग soil को बनाते हैं, जिसमें हम लोग क्या करेंगे, जिसमें हम लोग seed को बोएंगे, य and fertilizers, manure डाला जाएगा, fertilizers डाला जाएगा, irrigation होगा, सीचाई होगा, irrigation को क्या हो गयते हैं, time to time सीचाई करना होगा, protecting from weeds, तो weeds से protection करना होगा, खरपतवार से protection करना होगा, harvesting मतलब कटाई होगा, फिर उसके बाद storage होगा, तो यह सब agricultural practices होते हैं, मतलब यदि आप agriculture कर रहे हैं, cultivation कर रहे हैं, खेती करते हैं, तो यह सारा first to last आपको करना है, तो इसी को पुरा विस्तित में बताएगा, यहाँ से question पुछा जाए, what are the agricultural practices, तो यहाँ पर आप यहाँ से first to seven point wise लिख सकते हैं, लेकिन अब यहाँ पर हम लोगों को इसका detail पढ़ना है, जैसे सबसे पहला preparation of soil, सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, soil को भली भाती बनाते हैं, जिसमें हम लोग बुआई कर सकें, तो देखते हैं, preparation of soil में क्या क्या करना है, the preparation of soil is the first step, सबसे पहला क्या होगे, यह first step है before growing a crop, crop को grow करने के पहले सबसे पहला step क्या है आपका, सबसे पहला step है आपका preparation of soil, तो step किया है तो answer क्या देना होगा आपको preparation of soil one of the most important task in agriculture is to turn the soil and losing it तो सबसे पहले क्या करना होता है हम लोग को soil को क्या करना पड़ता है lose करना पड़ता है soil को अच्छे प्रकार से खुदाई करके अच्छे प्रकार से उसको हम लोग हल के दौरा या और भी ओजार के दौरा उसकों क्या करते है जुताई करते है और जुताई करके soil को क्या करते हैं lose करते है्जाहां से क्या क्या है कि हम लोग mobsule को lose क्यों करते है यह बहुत important question है तो इसको आपको दो-three p Dwn points बनाके लिखना होगा तो पहला point में आप लिख सकते हैं, this allows root to penetrate deep into the soil, पहला क्या हो गया, यदि soil को अच्छे प्रकार से खुदाई किया जाए, तो खुदाई यहाँ पर word नी यूज़ करके, जो तना word यूज़ कर सकते हैं, मतलब उसको लूज करेंगे, उसके मिट्टी को लूज किया जाएगा, तो सबसे पहला फाइदा क्या होगा, this allows the root, यह जो plant हम लोग लगा रहे हैं, जो seed बोया जा रहे हैं, उससे तो plant ही ultimately होगा, तो जो plant है, उसका root को, वह deep soil में penetrate करने में मदद करेगा, जिससे की plant क्या होगा, ज्यादा nutrition absorb कर सकेगा, और बहुत अच्छे से मजबूती से खड़ा रह सकेगा, deep penetrate, penetrate मतलब क्या हो गया, धसना, वो जो धस रहा है, penetrate हो रहा है, जो नीचे की और जा रहा है, वही word है, penetrate, तो आपको यह word याद करना होगा, यह पहला हो गया, this allows the root to penetrate, deep into the soil, यह पहला point लिखेंगे, the loose soil allows the root to breathe easily, even when they go deep into the soil, इसके बाद जो दूसरा point अप लिख सकते हैं, इसको मैं बता रहा हूँ, थोड़ा सा आगे पढ़ा के, दूसरा point लिख सकते है, the loosened soil help in the growth of earthworms and microbes present in the soil, दूसरा point अप लिख सकते हैं, यदि soil को loose किया जाए, तो वो क्या करेगा, जो microbes वहाँ पर है, बह कि बहुत important है, manure बनाने के लिए, तो वो क्या होंगे, वहाँ पर grow कर सकेंगे, तो ये दो point हो गया, इसमें आप answer कर सकते हैं, यदि soil को loose किया जा रहा है, तो उससे क्या क्या फाइदा है, लेकिन एक और question आप यहाँ से देख सकते हैं, लिखा गया है, why does the loosening of soil allow the root to breathe easily, ये question है, कि यदि हम लोग soil को loose करेंगे, तो उससे जो root है, वो आसानी से ब्रीद कर सकेगा, ऐसा कैसे है, तो उसका answer आप देख सकते हैं, जब हम लोग soil को loose करेंगे, तो हवा भी क्या होगा, यानि कि oxygen भी क्या होगा, उस soil के अंदर प्रवेश कर सकेगा, उस soil में इंटर कर अब आप यह समझे, कि यदि आपका cemented room है, तो उसके अंदर हवा या फिर oxygen का यदि बात करें, तो वो क्या penetrate, deep penetrate कर सकता है, यदि penetrate word ना करें, तो इंटर कर सकता है, तो नहीं कर सकता है, लेकिन यदि हम लोग soil का बात करें, जहां पर उसको अच्छे तरीके से कोड दिया ग है, तो क्या उसमें जो इस प्रकार से बहुत space बन जाएगा, और इस space में आसानी से air क्या कर सकता है, इंटर कर सकेगा, और जब air इंटर कर सकेगा, जो plant है, उसका जो root है, वो क्या करेगा, आसानी से फिर वहाँ पर उसको oxygen मिल सकेगा, तो यहीं इसका answer कर सकते हैं हम लोग, the loose soil allows the root to breathe easily even when they go deep into the soil because air enter into the soil, air क्या करेगा, उस soil में enter कर पाएगा loose soil में air क्या होगा, असानी से enter कर पाएगा तो इसका answer यही कर सकते हैं, in loose soil air can enter easily that's why, that's why loosening of soil allows the root to breathe easily तो यह होगी आपका next question, इसका भी answer होगया these organisms are friends of the farmer since they further turn and loosen the soil and add humus to it तो यहाँ पर यह जो हम लोगों ने बात किया, जो earthworm है और microbes है वो बहुत ही important होते हैं, soil के लिए, soil formation के लिए क्योंकि आप जानते हैं कि जो earthworm है और यह जो microbes है वो क्या करेंगे, वहाँ पर जो माली यह पत्ती गिर गिर गिया या फिर जो भी organic पदार्थ है, उसको सडाएगा, गलाएगा और humus बनाएगा और वो जो humus यदि मिट्टी में जाता है, तो मिट्टी क्या होता है ज्यादा fertile होता है, तो यहाँ से देखिए, आपको word याद कर लेना होगा, fertile तो यहाँ से यदि आपको question पूछा जाए, कि आखिर earthworm और microbes का क्या function है तो आपको यह लिख देना है, कि earthworm और microbes ज्यादा से ज्यादा humus बनाता है that makes the soil more fertile, वो क्या करेगा, soil को more fertile बनाएगा तो यही मैं बता रहा था आपको, यहाँ की word कुछ-कुछ आपको याद करना है क्योंकि आपको exam में यदि answer करना है, तो कुछ words आपको याद रहना चाहिए यदि वो words ज्याद रहेंगे, तो आप असानी से अप खुद से भी बना के उस answer को कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं, earthworm के द्वारा क्या होता है, manure का formation होगा ठीक इसी प्रकार से आप देख सकते है, microbes क्या करेगा, manure का formation करेगा जो की soil के fertility को बढ़ाएगा, fertile, fertility ये सारा word आपको याद करना है fertility, fertile मतलग क्या हो गया, उपजाऊपन को बढ़ाएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो soil है उसमें क्या-क्या पाया जाएगा, यदि question पुछे कि what does soil contain तो answer में लिखना है, soil contain, यहाँ देख सकते हैं, soil contains minerals, water, air and some living organism, एकदम भी भी एक question है soil में क्या-क्या content होगा, तो minerals, minerals, water, air and some living organism living organism आपने देखा, एक-दो नाव हम लोगों ने बताया यहाँ पर earthworms हो गया है, microbes हो गया है, यह सब living organism है, तो यही है soil में बहुत, इसका मतलब soil में बहुत सारे अलग-अलग चीज़ पाये जाते हैं, तो यह था आपका यह question, इसके बाद in addition, dead plants and animals get decomposed by soil organism, तो यहाँ हम लोगों ने देखा कि soil में living organism पाये जा रहा है, यह क्या कर रहा है, यदि वहाँ पर dead plant है, या animal है, उसको decompose कर देता है, और decompose करके खाद बना देगा, manure बना देगा, तो decompose मतलब क्या हो गया, decompose मतलब सको सडाना, गलाना, मतलब simple meaning decompose का क्या हो गया, कि complex substance को simple substance बनाना, यह होता है decompose का meaning, तो यह soil organism के द्वारा होता है, यह question पूछा जाए कि decomposition कैसे होता है, तो soil organism के द्वारा होता है, next question पूछा जाए कि decomposition किस चीज का होता है, तो जो dead plants हो गये, dead organisms हो गये, वहाँ पर जो पाई जा रहे, उसको जब चाइगा गलाएगा और फिर इसको डिकंपोस कर दिया जाएगा और वह खाद की रुप में फिर मिट्टी में मिल जाएगा जिस्ते मिट्टी का उपजाउपन जिसको भले। इसएंगे फर्टी लीटि बढ़ जाएगा इन इस सब नएं वर्ट सां olmas कर लेना है decompose तो यह सब नए words हैं इसलिए मैं बोल रहा हूँ आपको कुछ words आपको याद कर लेने चाहिए class 8 में तो जब यह decompose करेगा तो उसका जो nutrients है अब यह nutrient word भी आपको याद करना होगा तो उसका जो nutrients है वह क्या होगा वापस से मिट्टी में मिल जागा तो nutrients मतलब क्या हो गया पोशक्तत्व वापस कहा मिल जाएंगे soil में मिल जाएंगे और plant क्या करेगा उसको absorb करेगा तो आपने देखा कि जो soil में organisms हैं microorganisms हैं या फिर other जो decomposers हैं वो क्या करेगे वहाँ जो plant का dead remains है या फिर organism को उसको सडाएगा गलाएगा उसको क्या करेगा खाद बनाएगा और उस खाद में जो nutrition है soil में चला जाएगा plant उसको absorb करेगा और absorb करने के बाद क्या होगा plant grow करेगा since only a few centimeters of top layer of soil supports plant growth turning and loosening of soil brings the nutrient rich soil to the top so that plants can use these nutrients तो यहाँ पर एक और आपको answer मिल गया हम लोगों ने क्या पढ़ा कि turning loose क्यों किया जाएगा soil को तो एक दो point super पढ़ा एक point आप यहाँ भी लिख सकते है कि जब soil को loose किया जाएगा तो जो nutrients है वो क्या हो जाएगे nutrient rich soil क्या हो जाएगा top पर आ जाएगा to the top the nutrient rich soil comes to the top nutrient rich soil क्या जाएगा top पर आ जाएगा तो first point मैंने बताया था second अब यह देखिए third point भी हो गया आपका तो इस प्रकास से आप points बना बना के पढ़िए सब समझ में आएगा दस यहाँ पर आप से लिख सकते हैं दस turning and loosening of soil is very important for cultivation of crops तो cultivation of crop के लिए turning और loosening क्या है बहुत ही important है तो थीन point मैंने बताया थीनों point आप लिख सकते हैं the process of loosening and turning of the soil is called tilling तो loosening और turning of soil को हम लोग क्या बलते हैं tilling और plowing जोतना जो मैं बार बार बतार था खुदाई करना word सही नहीं है जोतना word हम लोग use करेंगे तो हिंदी में तो हम लोग पढ़ना नहीं है English word हम लोग use करेंगे tilling और plowing यहाँ से question आपका आएगा what is tilling और plowing तो process of loosening loose L double O C loose देख सकते है N I N G लगा देना है and turning of the soil is called tilling और plowing तो loosening और turning को हम लोग क्या बलें tilling जोतना या plowing तो यह आपको याद रखना है यह next question हो गया this is done by using a plow plows are made of wood तो यह किस के दोरा हो सकता है plow के दोरा हो सकता है तो how it can be done with the help of plow तो आगे मैं दिखा रहा हूं आपको plows are made of wood or iron plow का अब यहाँ पर बनावट दिखाए गया तो plow किस इसके बने हो सकते है wood के या फिर iron के if the soil is very dry it may need watering before plowing the plowed field may have big pieces of soil called crumbs तो यहाँ पर दो तीन question आ गया इसलिए मैं बता दे रहूं आपको तो सबसे पहला यह जो plowing होता है वह किस के दोरा होता है plow के दोरा यह आपने समझ लिया दूसरा plow किस चीज़ का मिलके बना होता है तो wood का बना होता है या फिर iron का बना होता है तीसरा if soil is very dry यदि question पुछाए कि यदि soil very dry होगा तो tilling के पहले या plowing के पहले क्या किया जाएगा तो आप देख सकते हैं उसमें watering किया जाएगा words याद रखिए watering किया जाएगा before plowing इसके बाद आप देख सकते हैं the cloud field may have big pieces of soil called crumbs तो यहां से question आएगा crumbs किसे कहते हैं तो यह देख सकते हैं कितने छोटे-छोटे questions जो कि छुपे हुए है crumbs किसे कहते हैं तो cloud field में हो सकता है कि बड़े-बड़े pieces of soil हो जिससे हम लोग क्या बोलेंगे crumbs बोलेंगे it is necessary to break these crumbs with a plank तो अब अब यहां पर बात आ गया कि crumbs को कैसे तोड़ा जाएगा तो with help of with the help of plank तो यहां से question आएगा कि जो बड़े-बड़े pieces of soil बच गया plowing के बाद उसको भी क्या करना पड़ेगा तोड़ना पड़ेगा छोटे-छोटे pieces में तो वो किस के द्वारा होगा plank के द्वारा the field is leveled for sowing as well as for irrigation the field is leveled for sowing as well as for irrigation purpose the leveling of the soil is done with the help of leveler leveler का मदद लेना पड़ेगा तो यहां से अभी next question आ गया कि जो बराबर करना है उसको किस के द्वारा होगा leveler के द्वारा होगा तीन point आ गया plow से क्या करेंगे tilling करेंगे tilling करने के बाद plank से बड़े बड़े टुकडो को तोड़ेंगे लेकिन especially उसको level करने के लिए leveler का उप्योग करना होगा leveler मतलब एकदम सपार्ट उसको करना है तो उसके लिए leveler का तो तीन चीजा आपने समझ लिया पहला हो गया plow दूसरा हो गया plank और तिसरा हो गया leveler अब यहां से question आएगा कि क्यों आखिर उसको level किया जाएगा the field is leveled for sowing as well as for irrigation purpose तो फिल्ड को level किया जाएगा sowing मतलब बोने के लिए और दूसरा irrigation purpose के लिए भी किया जाएगा irrigation purpose के लिए मतलब मान लिजी यह इस प्रकार का field है तो यहां पानी सिर्फ डाला जाता है पूरे में तो पानी एक जगह आप डालेंगे तो पूरे field में फैल जाएगा इसलिए इसका level करना भी बहुत जरूरी होता है sometimes manure is added to the soil before tilling this helps in proper mixing of manure with soil तो कभी-कभी manure को भी डाला जाता है before tilling मतलब tilling करने के यान की plowing करने के पहले the soil is watered before sowing और sowing को sowing के पहले मतलब बोने के पहले तो पानी डालना ही होगा यह तो आप खुद भी जानते होंगे तो इस प्रकार से अब हम लोग बढ़ेंगे अपने next topic की और agricultural implements तो हम लोगों ने अभी तक किया पढ़ा agricultural practices में preparation of soil और इसी में आगे भी अब हम लोग उसके आगे बढ़ने वाले हैं तो आप देख सकते हैं agricultural practices को मैंने बताया कि यह साथ प्रकार से हम लोग करेंगे उसमें preparation of soil हम लोगों ने देखा और इसे बहुत सारे question answer को हम लोगों ने देखे यही कारण है कि थोड़ा time भी लग रहा है तो देख रहे हैं agricultural implements before sowing तो पहला हो गया हम लोगों का preparation of soil उसमें आगे continue हम लोग कर रहे हैं तो यही बोल रहा है उसके बाद क्या होता है sowing मतलब बीच का बोना तो before sowing the seeds it is necessary to break soil to the size of grains to get better yield तो better yield के लिए यहां पर बताया जा रहा है कि seed को बोने के पहले soil को क्या करना होगा अच्छे प्रकार से prepare करना पड़ता है और उसके लिए पीछे के वीडियो मैंने बहुत विश्त्रीत आपको पढ़ाया है तो यहां पर this is done with the help of various tools तो यहां पर कुछ tools का चर्चा किया गय है the main tools used for this purpose are the plow, hoe and cultivator तो plow, hoe and cultivator के बारे में आपको यहां पर पढ़ाया है तो सबसे पहला है plow this is being used since ancient time for tilling the soil तो plow का क्या काम है what is the function of plow for the tilling of soil तो हम लोग tilling of soil के लिए tilling मतलब जोता ही मैंने आपको बताया था हम लोग किस चीज का use करते हैं plow का use कर सकते है adding fertilizer to the crop removing the weights scrapping of soil तो कुछ और भी function लिख सकते हैं आप यहां पर तो what is the function of plow, what is the use of plow कुछ भी question पूछे तो सबसे पहला क्या होगा tilling of the soil जो पीछे हम लोगों ने पढ़ा था यहां पर थोड़ा सा और हम लोग add कर देंगे कि adding fertilizer to the crop removing weeds scrapping of soil तो बहुत सारे functions को यहां पर बताया तो यह कुछ functions आप यहां पर लिख सकते हैं this implement is made up of तो यह implement है किस चीज से बना हुआ है wood and is drawn by a pair of bulls और इसको खीचा जाता है तो आपने देखा भी होगा इसे यह पर अपड़ देख सकते हैं य यह प्लाव है और आप देख सकते हैं इसको बैल के द्वारा यहाँ पर क्या किया जा रहा है तो यह जोडी में है उनके द्वारा इसको क्या किया जा रहा है पुल किया जा रहा है तो मैंने आपको बार-बार बता है कि कुछ वर्ड्स आपको याद करना हुगा तो इंपलिम यह किसी से बना हुआ है उट से बना बूल्स तो इसको ड्राउन मतलब खीचा जा रहा है तो यह वर आपको याद करना पड़ेगा ड्राउन बाई पियर ऑफ बूल्स और अधर एनिमल तो कोई और एनिमल भी यूज़ कर सकते हैं इससे हो गया कैमल हो गया तो अब यहां पर आपको देखना है कि यदी question पूछेगा कि what is the structure of plow plow का structure क्या है तो plow का structure में आप देख सकते हैं it is made of wood and wood से बना होता है दूसरा आप लिख सकते है it contains a strong triangular iron strip called plow share तो आप दो line यहाँ पर लिख सकते हैं wood का पर होता है इसमें triangular iron strip होता है इसको plow share कहेंगे साथी साथ the main part of plow is a long log of wood which is called plow shaft इसको plow shaft कहेंगे there is a handle at one end of the shaft handle होगा shaft के यह देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं यह देखिए यह plow shaft है और आप देख सकते हैं यहाँ पर इस प्रकार से handle लगाए गया है यह देख सकते हैं plow share है और यही क्या करता है यही tilling का काम करता है तो इसी को फसा दिया जाएगा यहाँ पर और यह देखिए यह खेत को जोत रहा है लूजनिंग आफ वायल कर रहा है ये देख सकते हैं ये शाफ्ट है ये बीम है देख सकते हैं जो कि यहाँ पर इनके कंधु पर लगा है तो आप थोड़ा समझे कि इसको आपको पढ़ाया जा रहा है यदि आपके आपका गाउं होगा और आप नौव में गय होंगे, खेती बाड़ी आपने देखा हुआ कि कैसे किया जाता है, आपके यदि जो दादा पर दादा कोई खेती करते होंगे, तो आपको यह पढ़ने का जरूरी नहीं है, आपको यह सब पता होगा, हलाकि यहां पर आपको English word यूज करना है, तो English word आ का structure क्या है, the other end is attached to a beam, जैसे मैंने दिखाया आपको यह जो other end है, वो beam से attached है, जिसको की वो जो पसूस को खींच रहा है, उसमें वो बंधा हुआ है, there is a handle at one end of the shaft, the other end is attached to a beam which is placed on the bull's neck, तो बुल्स का जो कंधा है, उसमें वो बंधा हुआ है, one pair of bulls and a man can easily operate the plow, तो यह यदि आपने कभी खेती होते नहीं देखा, जुताई होते नहीं देखा, तो आपको यह बड़ा share लग रहा होगा, लेकिन यह बहुत normal practices है, गाउं के लिए, the indigenous wooden plow is indigenous मतला हो गया, देशी, wooden plow is increasingly being replaced by iron plows nowadays, तो हम लोगों ने देखा, यह plow किस का हो सकता है, wood का हो सकत है, तो indigenous word use किया गया है, यह हो गया, देशी, तो देशी हम लोगों का wooden plow है, भाँ धीरे-धीरे किस से replace किया रहा है, iron के plow से, उसके बाद देख सकते होग बताया गया है, it is a simple tool, यह बहुत simple tool है, which is used for removing weeds and for loosening the soil, तो यहाँ पर आपको function परते जाना है, use परते जाना, कभी आपको पुछेगा function तो भी यह लिख देना है, use पुछेगा तो भी लिख देना, what is the use of, what is the function of, it is a simple tool, which is used for removing weeds and for loosening the soil, loosening of soil के लिए, weeds के removal के लिए, तो weed क्या होता है, जो unwanted वहाँ पर plants उख जा रहे है, जिसको हम लोग खर पतवार करें, जैसे मालीज आपने धान लगाया गेहू लगाया, तो आप तो इसको उगाना चाह रहे हैं, लेकिन साथ हैं बहुत सारा घास उग गया और छोटे-छोटे ऐसे पौधे उग गया वहाँ पर, जो कि क्या करेंगे, सारे nutrients को absorb कर लेंगे, और आपका जो पौधा जो आपने crop लगाया है, वो मरना शुरू हो जा आपका दे रहा हूं, उड का या आईरन का, तो इसका यदि बनावाट पुछेगा, वाट इस दे स्ट्रक्चर आफ हो तो यहां से आप लिकना सुरू करेंगे, a strong, broad and bent plate of iron is fixed to one of its end, तेक इस strong, अब देख सकते यहां पर bent plate है, वो यहां पर एक end पर लगा होगा, यह देख स खीचा जाएगा, तो आप देख सकते हैं, हो को दिखाया गया, जिसमें bend plate लगे हुए है, यहां handle है, grip है, और यह इस प्रकार से beam लगा हुआ है, और इसको animal के द्वारा खीचा जाएगा, इसके बाद हैता है cultivator, आप देख सकते हैं, यहां पर tractor है, जिसमें cultivator लगा हुआ ह तो यह cultivator किसके द्वारा खीचा जा जा रहा है, ट्रैक्टर के द्वारा, nowadays plowing is done by tractor driving cultivator, the use of cultivator saves labor and time, तो यह जो हम लोग का आधुनिक क्रिशी का तकनीक है, cultivation का तकनीक है, उसके लिए यह best है, तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं, यह topic यहां पर खत्व होता है, next topic होता है तो यह तो agricultural practices हम लोग पढ़ रहे थे, और उसमें हम लोगों ने यह साथ बाते देखी थी, उसी में सबसे पहला हम लोगों ने पढ़ लिया है, preparation of soil, अब हम लोग पढ़ रहे हैं, सोइंग, आप जान रहे हैं, इसका मतलब क्या होता है, बोना, मतलब वुआई करना, तो सो सबसे पहले हो गया, sowing is the most important part of crop production, तो हम लोगों ने क्या पढ़ा, सबसे पहले, हम लोगों ने पढ़ा, plowing, plowing के बाद क्या हो गया, sowing, मतलब सबसे पहले, खेत को जोता जाएगा, और उसके बाद क्या किया जाएगा, बोहाई का कारे किया जाएगा, जोदी आप सीड को बोएंग यही नहीं, तो फसल कहां से होगा, यह सबसे बड़ा problem है, इसलिए बोला जा रहा है कि it is the most important part, सबसे important part है, हलाकि जो agricultural practices है, उसमें सब पार्ट बहुत एहमियत रखता है, सिर्फ एक पार्ट ही एहमियत नहीं रखता है, लेकिन यहाँ पर इसके बारे में बोला ग clean and healthy seeds of good variety, तो यहाँ पर good quality of seeds जो की बहुत अच्छे variety का होगा, उसको choose किया जाएगा, farmers prepare to use seeds, farmers prefer, यह prefer लिखा हुआ है, prefer to use seeds which give a high yield, तो यहाँ good variety कहने का क्या मतलब है, वैसे variety का seed जो की high yield देगा, बहुत ज़्यादा उत्पादन देगा, तो यहाँ seed का quality क्या होगा, good quality seed हो होना चाहिए, good variety का seed होना चाहिए, जिसे की high yield मिल सके, तो आप यहाँ से एक question आ सकता है, कि seed कैसा होना चाहिए, तो seed good quality का होना चाहिए, और good variety का होना चाहिए, दो word आप यहाँ पर answer में लिख सकते हैं, अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, selection of seed, तो कैसे हम लोग select करे पहले तो आपको variety select करने के लिए अच्छे variety का market से seed लाना पड़ेगा, यह तो पहला बात है, लेकिन good seed का selection कैसे होगा, वो मैं यहाँ पर बता रहा हूँ, तो यदि मालनी जी आप पुराना seed रखा हुआ है, उसमें से कुछ seed अच्छे होते हैं, कुछ seed खराब होते हैं, तो जब हम लोग seed को बहते हैं, तो अच्छे seed को, यानि कि good quality के seed को बहते हैं, तो good quality के seed को कैसे पहचाना जा सकता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आगे लिखा गया है, are there seeds which float on water, यह activity में करा हिया था, would those be lighter or heavier than those which sink, why would they be lighter, तो यह सब कुछ question है, ऐसा करना क्या है, कि माल लिजी आपने कुछ पानी रखा है, किसी बरतर में, और उसमें आपको seeds को डालना है, तो जो आप seed को डालेगे, तो जो better quality word हम लोग use करेंगे, जो better quality का होगा, जो अच्छ मतलब डूब जाएगा, और जो खराब quality का होगा, मतलब जिससे की पौधा ना बने, वैसे quality का seed हो जागा, वो क्या हो जागा, तैरना सुरू हो जागा, फ्लोट होना सुरू हो जागा, तो उसे हम लोग बोलेंगे, उस seed को हम लोग बोलेंगे, damaged seeds, जिससे की plant नहीं बन सकता है, तो वही damaged seeds हो गया, या बोलेंगे, bad quality बोल देंगे, या फिर खराब seed कुछ भी यूज़ करें, लेकिन यहाँ पर damaged seeds बोला गया है, तो जो damaged seeds होता है, वो क्या होता है, hollow होता है, and are thus lighter, इसलिए वो क्या होता है, lighter होता है, therefore they float on water, तो जब आपने seed को डाला, तो जो देंगे, इस question को यदि पूछा जाए कि, seeds जो है, जो खराब seed हो तैरना क्यों सुरू कर जाएगा, तो इसका answer लिख सकते हैं कि, जो damaged seed हो hollow होता है, और lighter होता है, और lighter होने के कारण पानी के ओपर क्या करना सुरू कर जाएगा, तैरना सुरू कर जाएगा, तो किसी भी प्रक method to separate, बहुत सारे methods हो सकते हैं, लेकिन एक method यहाँ पर जैसे कि, आप हाथ से बिन भी सकते हैं, बहुत सा अच्छे seed को और खराब seed को आख से देखके, उसमें साफ पहचान में आ सकता है, लेकिन यह बहुत tough work हो जाएगा, क्योंकि एक-एक seed को चुनना, बिनना बहुत मुश कर सके, तो yes, हम लोग क्या करेंगे, seeds को पानी में डालेंगे, पानी में डालने के बाद जो damaged seed होगा, वो तैरना शुरू कर जाएगा, और जो healthy seed होगा, वो क्या होगा, बैठ जाएगा, और उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, आराम से फिर separate कर सकते हैं, Before sewing, one of the important task is to know about the tools used for sewing, तो यहाँ पर हम लोग वे tools का नाम जानने वाले हैं, जो कि sewing में, यानि की बोने में उपियोग होते हैं, तो सबसे पहला हो गया traditional tool, तो आईए देखते है, traditional tool के बारे में क्या बताय गया है, The tool used traditionally for sewing seeds is shaped like a funnel, तो traditional tool क्या है, एक tool होता है, जो कि funnel shape होगा, ऐसे होगा और इसमें अलग-अलग यह भाग होगे, इस प्रकार से, मतलब नीचे की और यह, अलग-अलग इसमें pipe निकले होगे, The seed are filled into the funnel, इसी funnel में seed को डाल दिया जाएगा, passed down through two और three pipes, यह दो और तीन pipe से नीचे की और जाएगा, having sharp end, इसका यह sharp end होगा, This ends, pierce into soil and place seeds there, तो यह pierce, pierce मतलब छिदर कर देंगे, तो जब इसका sharp end होता है, एकदम इस प्रकार से होता है, sharp end, तो जब यह जाएगा seed, तो उसको मिट्टी को pierce करता हुआ, मिट्टी को छेता हुआ, वह अंदर की और जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं कि यह मिट्टी क के उपर कुछ मिट्टी होना चाहिए, यह पहला चीज, क्योंकि यह जो बीज है, उसके अंकुरन के लिए, यह बहुत ही आवस्टेक है कि यह मिट्टी के अंदर थोड़ा दबा हो, दूसरा, यदि यह मिट्टी के उपर मान लीजे होगा, तो इसको पानी परियाप्त नही नहीं मिल पाएगा, उसा टेंप्रेचर नहीं मिल पाएगा, जिससे इसका अंकुरन हो सके, और साथ ही साथ यदि यह बीज उपर हो गया, तो जो बर्ड्स है, वो क्या कर सकते ही, इसको फिर खा भी सकते हैं, तो यह सब प्रॉब्लम है, इसलिए इसको क्या करना पड़ेग टूल, तो ट्रेडिशनल टूल को हम लोग यहां से अंसर लिख सकते हैं, तो यहां तक आप इसका अंसर लिख सकते हैं, इसके बाद आप देख सकते हैं, सीड ड्रिल के बारे में बता गया है, तो यहां पर यदी क्वेशन आपको पूछ लिया जाए, कि सोइंग के लिए दो, दो टूल का नाम बताईए, तो पहला क्या हो गया, ट्रेडिशनल टूल, दूसरा क्या हो गया, सीड ड्रिल, तो आपको याद रखना है सब क्वेशन, कहीं से भी कुछ भी कॉशन पूछा जा सकता है, आपको याद होना चाहिए, तभी तो आप एक्जाम में लिख सकेंगे, तो आप आगया सीड ड्रिल, तो आप देख सकते हैं, यहां पर सीड ड्रिल को दिखाये गया है, यदि आपको कॉशन ऐसे भी पूछा जाए कि, आप आपोरदेश के लिख संगर रहा है, तो आप क्या है? सीड ड्रिल, यहां थिस तूल सोज डशक जा टेइड पूबर्अ परिश्टन्स को जाए तो यह क्या करता है? यूनिफॉर्मली एक प्रकार सीड should go, पोये गा प्रोपर डिश्टेंस पे इस प्रकार से प्रोपर डिस्टेंस पे क्या करेगा सीड को बोता चला जाएगा इनके बिश में कुछ खास डिस्टेंस होगा जिस करण से इस करण से इन्सूर्स डैट सीड्स गेट कवर्ड बाइद स्वाइल आफ्टर सोई तो यह दो तरीके से कारे करेगा पहला तो प्रोपर डिस्टेंस होगा सीड्स के बीश में और दूसरा प्रोपर उसका डिफ्थ होगा प्रोपर वो गहराई पे उस सीड को लगाएगा इस प्रोपर उसको गहराई में लगाएगा डिफ्थ में लगाएगा तो उससे क्या होगा जो बर्ड से उसको हानी नहीं कर पाएंगे सोईंग बाइ यूजिंग असीड ड्रिल सेव टाइब लेवर तो यह टाइम भी सेव करेगा को भी सेव करेगा मतलब की इसमें लेवर का जरूरी क्या होगा मेहनत कम लगेगा की एन और प्रोप्रिए डिस्टेंस बी्ट difícil इंपोरॉटन तो यह कोस्रें पुछा कका है वाई यह प्रोप्रियेट डिस्टेंस बत्मिन से इंपोरॉटन तो सिमपल सा बात है मानली जी कि यदि हम लोग क्रॉप का बात नहीं करें एक आम का पौधा का बात करें तो यदि आप आम का पौधा लगाएंगे तो एक आम का बीज यहां लगाएंगे दूसरा यहां लगाएंगे तीसरा यहां लगाएंगे ऐसा आप लगाएंगे क्या यहां पर आम का बीज सोच लिजे कितना इस बोर्ड के जितना चौणा बनेगा तो यह दूसरा कहां जाएगा इसका मतलब प्रोपर डिस्टेंस होना चाहिए यदि हम लोग क्रॉप का बात करें तो यह धान का पौधा यहां है तो उसी के जश्ट बगल में दूसरा धान का पौधा तीसरा धान का पौधा लगा दिया जाए तो पौधा नहीं वाड यूसकर करें तो भी यह बहुत सही नहीं रहेगा यदि हम लोग सरसों का बात करें तो भी मतलब प्रोपर डिस्टेंस तो चाहिए ताकि उसको अच्छा से न्यूट्रिशन नहीं रहेगा तो बहुत ही मुस्किल है उसका ग्रो करना तो यहीं अंसर भी लिक सकते हैं तो अवाइड ओवर क्राउड़िंग आफ प्लांट सो यदि हम लोग दो प्लांट्स के बिच में गाप रखते हैं तो उससे ओवर क्राउडिंग नहीं होगा एंड दिस अलाउव plant to get sufficient sunlight nutrients and water from the soil sometimes a few plants have to be removed to prevent overcrowding ते दी overcrowding मतलब क्या हो गया बहुत वहाँ पर भीर मतलब की बहुत जादा एक ही जगह पर पौधे लग जाएगे तो overcrowding हो जाएगा जिस कारण से proper nutrient नहीं मिल पाएगा proper sunlight नहीं मिल पाएगा proper उसमें irrigation नहीं हो पाएगा water नहीं मिल पाएगा तो plant grow कैसे करेगा यह सब ध्यान देना पड़ता है खेती करने में खेती simply बोल देने से खेती नहीं होता है बहुत सारे चीजों का यहाँ पर ध्यान रखना पड़ता है अब आप देखेंगे seeds of few plants such as paddy are first grown in nursery तो paddy जो धान लगाते हैं उसमें सबसे पहले धान का बीचड़ा त्यार किया जाता है तक देख सकते हैं धान जो है उसका चोटे चोटे नरसरी में पौधे को लगाते हैं when they grow जब छोटे चोटे यह प्लान्ट लिट्स बन जाते जो छोटे पॉद्स को मैंनुवली उसको लोग वहां से उखाड़ेंगे और मैनुवली हाथ से दूसरे ले जाके लगाएंगे इसी प्रकार से आप देख सकते हैं फॉरेश्ट प्लांट होता है उसमें भी प्लांट को ग्रो किरा जाता है कही और फिर उसको दूसरे जगह लगाए जाता है तो इसको नरसरी में पहरे हम छोटा-छोटा पौधा बना लेंगे फिर उसको खाडेंगे फिर दूसरे जगह जाके लगाते हैं तो इस प्रकार से यह टॉपिक भी खतम हो गया तो एक-एक टॉपिक करके मैं आपको पढ़ा रह होटे हैं हम लोगों ने शुरुवात की थी अगरी केल्चेन से और हम उन्न देखा था कि बहुत सारो इंगरी कल्चेन से होते हैं उनीमें से एक-एक करके हम लोग पढ़ते जा रहे हैं तो अब हम Φो को तयार करने के बाद उसमें बीज को बहते हैं और उसके बाद अब हम लोग देखेंगे एडिंग मैनुवर एंड फर्टिलाइजर दस सबस्टांसेज विचार एड़ेट तो दस्वाइल इन दस्वार्म आफ नूट्रियंट्स फोर्ड़ी ग्रोथ और प्लांट आर कॉल्ड मैनुवर एंड फर्टिलाइजर तो यहां से अपका जो सबसे पहला क्वेशन हां फ है तो पहले तो आपको समझना चाहिए कि मैनुवर और फर्टिलाइजर में कुछ खास डिफ्रेंस होता जो की आगे हम लोग पढ़ने वाले हैं लेकिन अभी इसको एक साथ लेखे चले तो इसको simply हम लोग खाद कह सकते हैं, जो कि क्या देता है, plants को nutrients देता है, जो फसल हम लोग लगा रहे हैं, उसको क्या देगा, nutrients देगा, मतलब उसको portion देगा, तो यहां से हम लोग इसको परिभासित कर सकते है, The substance which are added to the soil in the form of nutrients, in the form of nutrients for healthy growth of plant are called manure and fertilizer, तो यहां पर हम लोग देखे हैं कि वे substance, हम लोग को तीन words याद कर लेना है, substance याद कर लेना है word, nutrients याद कर लेना है, और healthy growth याद कर लेना है, और इनी को सजा के लिख देना है, Waste substance जो की nutrients के लिए plant में डाले जाते हैं, जो उनका plant का growth करता है, उसे हम लोग क्या बोलते है, manure and fertilizer, और इन तीन words को लेके आपको बस यही exact नहीं उतारना है, इसी में आप variation करके फिर लिख सकते हैं, अपने हिसाब से इसको आप लिख सकते हैं, तो आपका answer सही हो जाएगा, लगी यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं, manure and fertilizer में काफी differences होते हैं, उसको हम लोग आगे की और पढ़ेंगे, तो यदि healthy crop चाहिए, healthy growth चाहिए plant का, तो उसके लिए उसको खास nutrients चाहिए, बहुत सारे, उसको minerals चाहिए, बहुत सारे nutrients चाहिए, जिससे की उसके सही parts क्या कर सके, अच्छे से grow कर सके, इसी कारण से हम लोग manure और fertilizer का उपयोग करते हैं, soil supplies mineral nutrients to the crop, these nutrients are essential for the growth of plants, in certain areas farmers grow crop after crop in the same field, the field is never left uncultivated or fallow, imagine what happens to the nutrients, तो आप देख सकते हैं, कह क्या रहा है, कि यहाँ पर जो soil है, वही मुख्य रूप से nutrients को provide करता है, तो मान लीजिए, यह soil एक land है, और यहाँ पर कुछ फसल को उगाया गया, और जैसे ही फसल को उगाया गया, तो जब फसल को उगाया जाएगा, तो वो nutrients को क्या करेंगे, तो क्या होगा, इस से क्या होगा, कि उस लेंड का, उस जो भूमी का, वो जो खेत है, उसका nutrients क्या हो जाएगा, सब वो plants एब्जॉर्व कर लेगे, तो जो next plant आ रहा है, उसके लिए कुछ भी नहीं बचेगा, तो यही यहाँ पर बोल रहा है, crop is the same field, बतलब एक ही field में, never left cultivated or fellow, uncultivated or fellow, तो यहाँ पर cultivated word नहीं है, uncultivated है, uncultivated मतलब कि उसको फिर खाली नहीं छोड़ा जा रहा है, fellow मतलब क्या हो गया, परती उसको नहीं छोड़ा जा रहा है, मतलब कुछ time के लिए उसको rest नहीं दिया जा रहा है, जैसे हम लोग अपने language में बात करते हैं, कि उसको लगातार यूज में लिया जा रहा है, लेकिन मालेज्य ऐसा होता कि एक season में इसमें खेती होता, और दूसरे season में इसको छोड़ दिया जाता, तो फिर इसके nutrients वापस आ जाते, तो यह कैसे आते, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारा organic substance है, वो इसमें मिल जाता, साड़ा ल पड़ेगा, फिर अलग से इसमें nutrients को डालना पड़ेगा, और यह काम कौन करेगा, यह काम हमारा fertilizer और manure करेगा, जैसे कि आप भोजन करते हैं, तो भोजन के साथ साथ बार्न वीटा लेते हैं, या फिर हॉरलिक्स लेते हैं, तो वो क्या हो गया, वो आपका, वो आपका समझ लीजे, एडिशनल nutrient आपको प्रोवाइड किया जा रहा है, जिससे कि आपके सरेरे में nutrients की कमी ना हो, तो कभी-कभी ऐसा होगा कि खेत में यदि फसल को लगाया गया है, और वो खेत बहुत उपजाओ नहीं है, फर्टाइल नहीं है, मैंने बुला था कि फर्टाइल वर्ड पैदा हो सके, continuous growing of crops makes the soil poorer in certain nutrients, therefore farmers have to add manure to the field to replenish the soil with nutrients, तो यहां से दी आपको पूछा जाए कि manure को field में क्यों डाला जाएगा, तो यहां पर manure वर्ड यूज हो रहा है, फर्टिलाइजर वर्ड वर्ड यूज हो रहा है, तो मैंने आपको शुरू में ही बताया है, कि दोनों को ही खाद ही कहेंगे, लेकिन एक है, और्गेनिक खाद और एक क्या है? एक आपका chemical खाद है, तो जो और्गेनिक खाद है, उसको düşंए मैनुवर बोलते हैं, और जो chemical fertilizer है, वो क्या होता है, वो क्या होता है, जिसको फैक्टरिमें बनाय जाता है, जबकि मैनूवर है, उसको कहाँ बनाए जाएगा फेल्ड में बनाए जाएगा इसके difference को हम लोग आगे समझने वाले हैं तो आप यह समझे कि जो गोबर है सड़े गले पदार्थ है उसी जो पतिया है या फिर बहुत सारे ऐसे चीज है जो waste material उनको सड़ा गला के क्या बनाए जाता है मैनुवर बनाए जाता है तो यहाँ पर हम लोग मैनुवर वर्ड यूज करें तो इस पर आप फोकस कर सकते हैं तो continuous growing of crops makes the soil poorer in certain nutrients therefore farmers have to add मैनुवर to the fields to replenish the soil with nutrients तो यहाँ से दी question आएगा कि this process is called मैनुवरिंग तो यहाँ से दी question आए कि मैनुवरिंग क्यों जरूरी है मैनुवर मैनुवरिंग क्या होता है तो मैनुवरिंग सीधा सा मिनिंग है कि adding मैनुवर to the field मैनुवर को फिल्ड में डाल रहा है तो that is called as मैनुवरिंग लेकिन यहाँ पर next question है कि why मैनुवरिंग is important मैनुवरिंग क्यों important है तो यहाँ से इंसका answer आप कर सकते हैं continuous growing of crops make makes the soil poorer तो जब continuous क किसी plant किसी crop को आप किसी भी crop को एक ही field में लगाते हैं तो क्या होगा वहां का nutrition क्या हो जाएगा in certain nutrients तो उसमें कुछ nutrients हो सकते हैं कि बहुत ज्यादा कम मात्रा में हो जाएं मतलब उनका बहुत ज्यादा absorption हो चुका हो तीस करण से therefore farmer have to add manure to the fields to replenish the soil with nutrients इसी करण से जो farmer है उन nutrients क्या हो सके replenish हो सके वो जो nutrients जो अवसोसित हो सके हो गये हैं उनकी फिर भरपाई हो सके तो आप लिख सकते हैं यहां पर दो points बना के continuous growing of crops makes the soil poorer in certain nutrients तो यह हो गया पहला point पहला line हो गया दुसरे line में लिख सकते हैं therefore farmers add manure direct आप यहां लिख सकते हैं in the field to replenish the soil with nutrients soil में nutrients को replenish करन nutrients को डाला जा सकता हैं तो यही process हो गया maneuvering हो गया improper or insufficient maneuvering resulting weak plants तो improper or insufficient मतलब कि यदि सही प्रकार से maneuvering नहीं किया जाए तो plants क्या हो जाएंगे weak हो गया और weak होने का क्या करण है क्योंकि उसमें nutrients की मात्रा बहुत कम उनको मिलेगी manure is an organic substance obtained from the decomposition of plant or animal waste तो यहां से आपका question आया कि manure क्या है what is manure तो direct answer मैंने बताया manure is an organic substance तो organic कहने का क्या मतलब हो गया कि वो living जो organism है उससे प्राप्थ होता है जो living organism है उनका माले जे गोबर हो गया या फिर जो living organism dead हो गया मर गया उनका decomposition हुआ तो उसके द्वारा manure बनता है इस करण से हम लोग बोलते है कि organic substance तो आप जानते हैं कि यह जो organic substance है living organisms में ही पाये जाते हैं जबकि जो non-living world में substance पाये जाता है उससे हम लोग क्या बोलते है inorganic substance तो manure is an organic substance पहला लाइन कहा लिख देना आपको कि manure क्या है organic substance है और यह कैसे मिलता है it is obtained from the decomposition of plant or animal waste तो plant or animal waste के decomposition से manure मिलता है फिर से देख लिजे manure क्या है organic substance है यह कैसे मिलता है plant or animal का जो waste है उसके decomposition से मिलता है इसके बाद आप देख सकते है farmers dump plant and animals waste in pits at open places and allow it to decompose the decomposition is caused by some microorganism तो यहाँ से आपको question पुछा जाए कि यह जो decomposition है वो कैसे होता है तो the decomposition is decomposed मतलब क्या हो गया जो यह animal or plant waste को हम लोगों नहीं डाला वो सड़रा है गल रहा है वही क्या हो गया decomposition हो गया तो वो कैसे हो जा रहा है, micro organisms के द्वारा, तो यदी question पूछा जाए कि यह decomposition कैसे होता है, तो आपका answer क्या करना है, decomposition takes place through the help of micro organism, the decomposed matter is used as organic matter, तो यही जो waste material है, वो decomposed हुआ और वही क्या है, organic manure है, तो यह तो आपने आप समझ लिया, You have already learnt about vermi composting in class 6, तो vermi composting आपने class 6 में पढ़ा है, जिसमें worms का use करके फिर manure बनाया जाता है, अब यहाँ पर आपको fertilizer के बारे में पढ़ना है, fertilizers are chemical substances which are rich in a particular nutrient, how are these different from manure, तो यही तो question हम लोगों को पढ़ना है, क्या अखिर fertilizer manure से different क्यों है, लेकिन आप देख सकते है, water fertilizer, तो यह यहाँ पर question काई से हम लोगों कर सकते है, fertilizers are chemicals, यहाँ पर fertilizer को क्या बोला गया है, chemicals, जबकि हम लोग क्या बोल रहे थे, manure को बोले थे, organic substance, देखी कितना अंतर है इसमें, तो difference करना हो तो direct difference हो सकता है, कि manure are organic substances, और fertilizers are chemical substances, पहला difference तो खुद ही हो गया, कि fertilizers are chemical substances which are rich in particular nutrients, जो कि यह खास nutrient इन में पाया जाता है, how are this different from manure, तो यह तो पहले ही लाइन में clear हो गया, लेकिन दो तीन difference इसको हम लोग कर सकते है, fertilizer को कहा बनाया जाता है, fertilizer को बनाया जाता है, factories में, लेकिन manure को कहा बनाया जाता है, manure को बनाया जाएगा आपको खेत में, तो आप देख सकते हैं, क्वेशन आजी हम लोग करें कि what are the differences between fertilizer and manure तो आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं manure is a natural substance obtained by the decomposition of cattle dung, human waste and plant residue तो आप देख सकते हैं manure क्या है, organic substance है ये भी आप लिख सकते हैं natural substance है ये भी लिख सकते हैं obtained by the decomposition of obtained by the decomposition of decomposition के द्वारा ये प्राप्त होता है, तो किसका decomposition तो जैसे हम लोगोंने पीछे पढ़ा था plant और human waste जो होता है उसका decomposition लेकिन यहाँ पर clearly लिख दिया कि cattle dung हो गया, human waste हो गया, plant residue हो गया उनका, उनको सडाय गलाय जाएगा, उनका decomposition होगा तो क्या बनेगा, manware बनेगा, तो आपने देखा कि एक ही book में अलग अलग जगा इसका अलग अलग definition हम लोग कर सकते हैं, लिखा हुआ है तो अपने मन से भी आप अच्छा definition बना के लिख सकते हैं, वहाँ पर सब points आने चाहिए अब इसके बाद मतलब कि आपको bookish language यूज़ करने का ज़रूरी नहीं, अपने language में भी इसको लिख सकते हैं फर्टिलाइजर क्या है, फर्टिलाइजर इस एन इन और्गेनिक साल्ट, देखिया और और नहीं आप गना दिया, इसको इन और्गेनिक साल्ट कह दिया, अभी हम लोगों ने देखा था कि केमिकल सबस्टांस, तो आपको जो word याद रहे, वो आप वहाँ पर लिख सकते है तो को यह कियाद कर लिजे, अब इन और्गेनिक मैंने आपको समझाया है, इसके बाद देख सकते हैं, फर्टिलाइजर is prepared in factories, फर्टिलाइजर को फैक्रिम में प्रिपेर किया जाएगा, जबकि मैनुर को कहां प्रिपेर किया जाएगा, फिल्ड में, फर्टिलाइजर does not provide any humus to the soil, फर्टिलाइजर से कोई भी humus नहीं मिलता है, humus क्या होगे जो decomposition के बाद, जो पदार्थ है वह मिट्टी मिल रहा है, और जो डिकम्पोज हो रहा है, पदार्थ हुआ ही humus बना रहा है, मैनुर प्रवाइजर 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 होता है, तो आप ने देखा, तीन पॉइस तो ऐसे ही हो गए, मैनुर इस रिएटिवली रेस लेस रिच इन प्लांट नूट्रेंट्स, तो मैनुर क्या है, मैनुर तो जो नेचुरल चीज है, प्रकृतिक चीज हो, उसी को सड़ा गला के बनाए जा रहा है, लेकिन आप दे नाइट्रोजन, फॉस्फोरस एंड पोटेशियम, तो एन पी के, पोटेशियम को हम लोग के से डिनोट करते हैं, नाइट्रोजन एन हो गया और फॉस्फोरस पी, तो एन पी के आपको याद रखना है, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस एंड पोटेशियम, तो यह चार डिफ फर्टिलाइजर और केमिकल सबस्टांस है that are rich in some special chemical कोई एक special chemical में से rich होते हैं या फिर nutrient बोलेंगे इसके बार हम लोग ने देखा इस कलक परिवासा के फर्टिलाइजर और इन और गेनिक साल्ट तो वह भी लिख सकते हैं एक्जामपल अब देख सकते हैं यूरिया हो गया, अमोनियम सर्फेट हो गया, सुपर फॉस्फेट हो गया, पुटास, इन पी के आप देख सकते हैं, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पॉटैशियम तो यहां से question आएगा, write down the examples तो आपको लिख देना है, दूसरा question आ सकता ह की यह सब क्या है, तो आप दोलेगे की यह क्या है, फार्टिलाइजर है, the use of fertilizers has help farmers to get better yield of crops such wheat, paddy and maize, but excessive use of fertilizer has made the soil less fertile, fertilizers have also become a source of water pollution, यहां से देख सकते हैं, water the benefits of fertilizer, तो fertilizer का benefit क्या हो गया? help farmer to get better yield of crop better yield of crop के लिए fertilizer is very good मतलब fertilizer का उपयोग करके हम लोग अच्छा crop का उत्पादन कर सकते हैं यह हो गया इसका benefit लेकिन देख सकते हैं what are the harmful effect of fertilizer fertilizer का harmful effect भी है तो आप इसका answer यहां से लिख सकते हैं excessive use of fertilizer has made the soil less fertile मतलब यह च्शेसिव इस फिर्टाइल किया जाए fertilizer किया जाए तो वह soil को क्या कर देगा less fertile बना देगा fertilizer have also become a source of water pollution fertilizer की दोड़र क्या होगा water pollution होगा तो पहला क्या point आप लिख सकते हैं makes the soil less fertile पहला क्या लिख देंगे it makes the soil less fertile दूसरा क्या लिख सकते हैं It is a source of water pollution. दुसरा क्या point लिख सकते हैं? It is a source of water polisher. तो इस प्रकार से आप answer बना-बना के लिख सकते हैं. Therefore, in order to maintain the fertility of the soil, we have to substitute fertilizers by organic manure or leave the field uncultivated fallow in between two crops. तो यदि पूछा जाए कि जो खेत है, उसको जादा उपजाओ बराने के लिए क्या किया जाएगा? तो पहला adding manure, यानि की manure पहला चीज क्या हो गया? manure डालना और दूसरा land को fallow छोड़ देना, मतलब परती छोड़ देना या फिर uncultivated छोड़ देना for some time या फिर बोलेंगे between two crops. तो these are the two methods through which we can improve the fertility of soil. आगे आप देख सकते हैं, the use of manure improves soil texture as well as its water retaining capacity. It replenishes the soil with the nutrients. तो नया question होगिया कि manure का क्या क्या फाइदा है? तो सबसे आपको कुछ exam में समझ में नहीं आ रहा है कि manure का क्या फाइदा है? तो सबसे पहला लिख सकते हैं, it provides nutrients to the plant. ये क्या करेगा, plant को या crop को क्या करेगा? nutrient प्रोवाइड कराएगा. इतना तो आप लिखी सकते हैं, क्योंकि आपने इतना पढ़ लिया, nutrient मतलब क्या होगिया? पोशक तत्व प्रदान कर रहा है, किसको प्रदान कर रहा है? plant को प्रदान कर रहा है. तो पहला तो ऐसी ही बना के लिखा जा सकता है, कि manure provides nutrients to the plant. दूसरा क्या लिख सकते हैं? it improves soil texture. ये soil texture को improve करेगा, और water retaining capacity को. मतलब वहाँ जो मिट्टी है, उसमें पानी धारन करने का चंता क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा. तो retain word यूज किया गया है. retain मतलब क्या होता है? धारन करना. मतलब उसमें पानी जादा hold करने का capacity बढ़ जाएगा. इसको हम लोग कहते हैं, water holding capacity. तो दूसरा point लिख देंगे, it increases the water holding capacity of soil. it increases the texture of soil. तीन हो गया. it replenishes the soil with all the nutrients. तो आपने देखा, तीन यहाँ पर points बना सकते हैं. पहला क्या हो गया? it provides nutrients. दूसरा, it increases the water holding capacity. it improves the texture of soil. तो यह तीन points आप यहाँ पर लिख सकते हैं. Another method of replenishing the soil with nutrients is through crop rotation. तो यह तो आपने समझ लिया यहाँ पर. हम लोगों ने बोला. क्या बोला? कि यदि हम लोगों को जो field है, उसका उरवर्ता को बढ़ाना है, fertility word आप याद रखिए, बढ़ाना है, तो क्या करेंगे? या तो उसमें manure डालेंगे, या तो क्या करेंगे? उसको baron छोड़ देंगे कुछ समय के लिए. baron मतलब यहाँ पर fallow बताएगी है, तो कुछ other method और भी है, जिसके द्वारा हम लोग क्या कर सकते हैं, field के उरवर्ता को बढ़ा सकते हैं, तो उसका नाम क्या है? crop rotation, तो crop rotation कैसे क्या सकता है? इस ग्रोइंग डिफरेंट क्रोप अल्टरनेटिवली, तो जैसे एक सीजन में हम लोग एक crop लगाएंगे, तो दूसरे सीजन में मान लिजए कि हम लोग दूसरा crop लगाएंगे, जैसे कि पहला सीजन में हम लोगों ने लगा दिया, मान लिजए कि गे हो, और दूसरा सीजन में हम लोगों ने दलहन लगा दिया, यानि कि दाल का पौधा लगा दिया तो ये crop rotation हो गया एक के बाद दूसरा दूसरे के बाद फिर दूसरा तो crop rotation में खास ध्यान देना होता है कि हम लोग वैसे पौधे को चूज करें जो कि nutrition को क्या करें बढ़ा सकें इस ग्रोइब डिफरेंट क्रॉप अल्टरनेटली अर्लियर फार्मर्स इन नॉर्दर इंडिया यूज ग्रोग्यूम लेग्यूम एस फॉडर इन वन सीजन और वीट इन देक्स सीजन तो आप देख सकते हैं यह जो लेग्यूम है एक सीजन में लेग्यूम यूज कर रहा है और दूसरा एस फोडर के रूप में और दूसरा सीजन में क्या कर रहा है वीट का यूज कर रहा है नेक्स सीजन में तो यह क्या हो गया क्रॉप रोटेशन हो गया दिस हें इन दा रिप्लेश्मेंट आफ दा स्वाइल विथ नाइट्रोजन तो जो लेग्यूम नस पाए जाते हैं और यह जड़ में जो नोडिल्स पाए जाते हैं वो क्या करते हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं तो एक सिजन में आपने इसको लगा दिया तो यह प्लांट में क्या करेंगे नाइट्रोजन की मात्रा को क्या कर देंगे बढ़ा देंगे जिसको फिर ने स्वेजन में और दूसरे सिन रूप कि लगाना इसमें कैसे हम लोग क्रौपिंग पैटर्न करते हैं तो वीड लगाये जातो दूसरे सिन में दलहन के पौधे को गदाते हैं लिग्युम्स के पौधे को लगाते हैं In the previous classes, you had learned about rhizobieum bacteria. These are present in the nodules of the root of leguminous plant. They fix atmospheric nitrogen. लगिमनेस प्रांट कहते हैं पहला एसकर plays believe in rock भा गया लागेिवाःद्र ढॉट सब्सक्राइब क्या हो जाए जिसका नाम का भी चुरे चोपियंको करता है कि अले इंवायर्मेंट में नाइटोजन उसको इस रूप में बदल देना जिसको वह फैलनट कर सके तो वही है नाइट्रोजन फिक्सेशन पीपांच पॉइंट हो गया तो यही आपको रट लेना है जो जो पॉइंट मैंने बताया इसके बाद मैनुवर और फर्टिलाजर में डिफ्रेंस मैंने आपको करा दिया अब आप देख सकते हैं गिस्ट डिफ्रेंस बिट्वेंड एडवांटेज़ ऑफ मैनुवर दा और गेनिक मैनुवर is considered better than fertilizer this is because तो अब यहां पर question देख पूछा जाएगा कि मैनुवर is better than fertilizer how ता आप देख सकते हैं it enriches the water holding capacity of the soil मैंने आपको बताया सुरू में यह water holding capacity को बढ़ाएगा मैनुवर का फाइदा तो मैंने बताया it makes the soil poor exchange of gases become easy it increases the number of friendly microbes it improves the texture of the soil तो यहां पर आप देख सकते हैं texture of soil improve करेगा जिसमें क्या करेगा वो soil को क्या करेगा पूरस भी करेगा उसी के साथ साथ क्या होगा इसमें इसमें gas का क्या होगा मतलब जब यह पूरस हो जाएगा इसमें gases आसाने से प्रवेस कर पाएंगे और उसी से क्या होगा increase of number of friendly microbes जो की बहुत important microbes हैं वो भी पन पेंगे और इसी से क्या होगा आपका holding capacity water holding capacity भी क्या होगा बढ़ेगा तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कुल मिला के soil का texture क्या हो जाएगा बहुत अच्छा हो जाएगा और यह क्या करेगा nutrients भी provide करेगा यह points भी आप लिख सकते हैं तो यह सारा point हो गया advantage of manure the organic manure is considered better than fertilizer this is because तो यह दिये question पूछा जाए वाई तो इसका answer आप यहाँ से कर सकते हैं इसके बाद हमारा next topic है irrigation all living beings need water to live आप जानते हैं कि जितने भी living organisms हैं उनको water की आवशकता है इसका मतलब क्या है कि जो living organism है उनके लिए water बहुत ही essential है उनके जीवन के लिए तो आप जानते हैं कि plant भी क्या है plant भी living organism है तो उनके लिए भी water बहुत ही essential है water is important for proper growth and development of flowers, fruits and seed of plants तो यहाँ पर जो बात बताया गया why हम लोग लिख सकते हैं कि why water is essential for plants तो उसका answer जितना लिखा हुआ है उतना ही हम लोग लिख सकते हैं तो यहाँ पर यह प get water is important for proper growth यहाँ पर word क्या लिखा हुआ तो proper growth and development आप सब चीज़ लिख सकते हैं, कुछ भी, flowers हो गया, fruits हो गया, leaves हो गया, seeds हो गया, कुछ भी पुरा plant हो गया, यह आप यहाँ पर लिख सकते हैं, तो plant के parts को आप लिख सकते हैं, पुरा plant लिख सकते हैं, कुछ भी आप लिख देंगे, आपका answer सही हो जाएगा, तो य water is absorbed by, water is absorbed by, water लिख हुआ है, water is absorbed by the plant roots, तो आप जानते हैं कि water कैसे absorb होता है, plant root के द्वारा होता है, आगे क्लासे में आप पढ़ेंगे, किस प्रकार से, root जो है water को absorption करेगा, और xylem के द्वारा, xylem एक tissue होता है, जिसके द्वारा, यह जो water है, वह क्या होगा, plant के ऊपर के भागों में चड़ेगा, तो जो water है, उसी के साथ साथ बहुत सारे minerals भी root के द्वारा क्या होते हैं, absorb होते हैं, जो कि plant के growth and development के लिए बहुत ही essential है, along with water, minerals and fertilizers are also absorbed, तो आप देख सकते हैं कि water के साथ साथ minerals और fertilizers को भी कौन absorb करेगा, उसका root absorb करेगा, plant contain nearly 90% water, तो plant में nearly 90% क् water is essential because germination of seed does not take place under dry condition, तो अब यहाँ पर आप देखेंगे कि जब seed का germination होता है, तो seed के germination के लिए water बहुत ही जरूरी होता है, water is essential because germination of seed does not take place under dry condition, तो जो seed का germination है वो dry condition में नहीं होगा, फिर seed से जो growth है plant का वो भी पानी के बिना नहीं होगा, कुल मिला के आप समझे कि plant को grow करने के लिए seeds से germination से लेके उसके growth के लिए water बहुत ही जरूरी है, nutrients dissolved in water get transported to, transported to each part of the plant, तो हम लोगों ने क्या देखा, यह जो nutrients है, water में dissolve form में उसको root absorb करेगा और plant के different parts तक पहुँचाएगा, तो यहाँ पर मैंने paint बना दिया है, तो यहाँ छोटा plant भी है, तो भी उसमें इसी प्रकार से होगा, यह देखिए यह भी छोटा plant भी करें यहाँ, tree बना है, कुछ भी, यह तो plant ही है न, each part of the plant water also protect the crop from both frost and hot air currents, तो यह frost से या और साथी साथ hot air currents से भी क्या करेगा, पौधे को सुरक्षित गया, तो frost क्या होगा यहाँ पर, frost पाला हो गया, और hot air currents क्या हो गया, जो गर्म होई चल रही है, उससे भी plant का क्या करेगा, रक्षा करेगा, तो अब देख सकते हैं कितनी सारे बाते बताएगी है, to maintain the moisture of the soil for healthy crop growth, fields have to be water regularly, तो यहाँ इसके पहले हम लोग थोड़ा सा देख ले, कि यहाँ पर क्या क्या बोला growth and development के लिए, proper growth and development के लिए, दूसरा क्यों जरूरी है, तो दूसरा आप देखेगे कि यदि plant का जो अंकुरन है, यानि कि germination के लिए जरूरी हो गया, उसका seed का germination के लिए, plant का germination नहीं, what use करेंगे, हम लोग क्या बोलेंगे, seed का germination के लिए, तीसरा क्या हो गया, water के द्वा पार्ट में पहुँचेंगे इसके बाद आप देख सकते हैं कि water क्या करेगा water also protects the crop यह protection का भी काम करेगा protects the protects germination growth and development तो आप देख सकते हैं चार यदी keywords हम लोग याद कर लें तो इसके answer को आसानी से लिख सकते हैं growth and development करेगा, germination में मदद करेगा, nutrients को पहुंचाने मदद करेगा, protection करेगा, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर protection करेगा, तो यह चार keywords यह आपने याद कर लिया है, तो इन keywords आप क्या कर सकते हैं, उसके answer को आसानी से बना सकते हैं, तो आपको यह छोटे-छोटे words याद कर लेनी मैं बार बार बता रहा हूं, तो फिर से देख लीजे, growth and development करेगा, germination में मदद करेगा, nutrients कैसे प्रोवाइड करेगा, water में जो nutrients भूल के, plant के different parts से पहुंचेंगे, और फिर protection करेगा, तो protection किस से करेगा, बताइए, frost से करेगा, पाला से, जिसे हम लोग बोल रहे हैं, protection करेग यह बात आपने समझ ली, तो अब यहाँ पर यह जो water है, वो plant में आएगा, कहां से, तो soils आएगा, और यदि soil में यह जो water है, बहुत कम है, तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा, उसमें पानी डालना पड़ेगा, जिसे हम लोग बोलते हैं, irrigation, तो अब चलिए हम लोग का next, यहाँ पर जो main topic है, वही आगया, irrigation, the supply of water to cross at different interval is called irrigation, irrigation मतलब सीचाई आप जानते हैं, तो the supply of water, यहाँ क्या word आपको याद करना है, supply of water, तो यह words यह आपको याद नहीं है, और आप English medium में इसको लिखना है, तो हो सकता है कि आपको बहुत पड़े, क्योंकि समझना तो बहु मुश्किल हो सकता है क्योंकि ऐसे words याद होने चाहिए, तो supply of words, यहाँ यहाँ याद रहेगा, तो आप answer को असानी से नहीं कर सकते हैं, तो supply of water to crops, तो supply of water to crops at different interval, different interval, regular interval, कुछ भी word यहाँ पर यूज़ किया जाए, appropriate interval is called irrigation, तो इसमें छोटा सबस याद करना है, आपको supply of water, supply of water at different interval, is called irrigation, तो water का जब supply होगा, different interval पर होगा, तो इसे को क्या बोलेंगे, irrigation बोलेंगे, the time and frequency of irrigation varies from crop to crop, अब जी जो time होगा और frequency होगा, frequency मतलब कितने बार आप उसको पानी डाल, supply कर रहे हैं, मैं यही word यूज़ करूँगा, तो आपको याद भी हो जाएगा, कि कितने बार आप पानी का supply कर रहे हैं, इसका मतलब irrigation कर रहे हैं, वह अलग-अलग crop पर निर्भर करेंगे, कुछ crop है जिसको बहुत ज़्यादा पानी चाहिए, कुछ crop है जिसको बहुत कम पानी चाहिए, ठीक इसी प्रकार से कुछ crop को आप summer में लगाएंगे, कुछ crop को आप winter में लगा तो इस प्रकार से भी वहाँ पर अलग-अलग season के हिसाब से भी आपको पानी का जरूरी पढ़ जाएगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, the time and frequency of irrigation varies from crop to crop, soil to soil and season to season, और soil to soil किस प्रकार के soil में आपने लगाया है, यह भी निर्भर करेंगा, तो पहला time हो गया, दूसरा क् आपका soil हो गया, और तीसरा क्या हो गया, आपका season हो गया, तो time के अधार पे, soil के अधार पे और season के अधार पे, आपको पानी को supply करना होगा, water को supply करना होगा, irrigation करना होगा, in summer the frequency of watering is higher, यह तो इसम सिंपल सा बात है, कि summer में frequency क्या होगा, higher होगा, क्योंकि बहुत ज़्याद पानी क्या होगा, गर्मी को पाकर evaporate होगा, तो उसमें बहुत ज़्यादा पानी हम लोग को irrigation में पानी का supply करना पड़ेगा, why is so, बहुत आसान था, could it be due to the increased rate of evaporation of water from the soil and the leaves, तो सही बात है, कि leaves और स्वाई से क्या होगा, evaporation of water बहुत ज़्यादा होने लगा, तो जिस कारण से हम लोग क्या करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा irrigation मतलब की supply of water करना पड़ेगा, source of irrigation, irrigation का क्या क्या source है, the sources of irrigation are wells, tube wells, ponds, lakes, rivers, dams and canals, तो यह आप लिख सकते हैं, water the sources of irrigation, तो यह सब आपको ना the water available in wells, lakes and canals is lifted up by different methods in different regions for taking it to the field, अब यहाँ पर जो नाम बताई से वेल हो गया, कुआ से पानी को field तक पहुचाना है, नहर से, यानि कि कैनाल से field तक पहुचाना है, river से field तक पहुचाना है, तो field तक तो पानी पहुचाना होगा, इसके लिए बहुत सारे methods है, तो आप देख सकते हैं, कुछ methods क्या है, traditional method है, जैसे कि यहाँ पर बताई गया है, there are some traditional methods, तो यहाँ पर सबसे पहला क्या हो गया, मोट हो गया, जो कि क्या pulley system है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह pulley system यह पर दिखाए गया है, किस प्रकार से, यह pulley के द्वारा, आपने देखा होगा, क यह जो व्यक्ति है, यह देख सकते हैं, पुली, यह है पुली, तो इस पुली के द्वारा पानी को खीच रहा है, कुए से, और फिर बटा रहा है, यानि कि उसको supply कर रहा है, अपने field में, फिर chain pump हो गया, यहाँ देख सकते हैं, chain pump को दिखाए गया है, फिर यहाँ पर पानी नीचे खीच लेगा, इसके बाद रहट का नम आप जानते हैं, यह देख सकते हैं, रहट है, जिसको पसू के द्वारा खीचा जाता है, तो मतलब इसको गोल गोल यहाँ घुमाया जाएगा, तो यहाँ आपकी गाउं में भी रहट लगा होगा, तो इस प्रकार से यह अनियुक्ति, ini सब मेथड क्या होगा है, यह सब मेथड होगा है, यह सब मेथड होगात, ट्राडेशनल में तो ट्रेडेशनल मतलब प्राचिन समय से जिसको लोग यह करते हैं, ऐसको लोग बोलते हैं ट्रेशनल मेथड, पंप और कॉमनली profit is적인 water, यूज्वाली पंप का use क में पहला क्या है sprinkler system हो गया और दूसरा क्या हो गया drip system तो यह बहुत important है आपके exam के लिए इसको आपको याद कर लेने चछाहे sprinkler system में आप दिख सकते हीं ये pipe इस परकार से लगाऊ लगा है ये field है और आप दिख सकते हीं ये स्प्रिंकल कर रहा है इस प्रकार से, इस प्रिंकल का मतलब आप समझ रहे हैं, ऐसे स्प्रिंकल कर रहा है, इसे स्प्रे कर रहा है, इसे स्प्रे से स्प्रिंकल आ गया, जैसे आप डियो यूज करते हैं, यह स्प्रिंकल कर रहा है, यह हो गया स्प्रिंकलर सिस्टम, तो अचलिए हम लोग देख ल तो पूरा जगह पानी क्या हो जागा खुद फैल जाएगा और इसी तरीके से पानी का सप्लाई भी किया जाता है इरिगेशन किया जाता है लेकिन यदि अन इवेन लैंड है मतलब एक जगह पानी डाले है और फिल्ड में उससे चारो तरफ पानी नहीं जा रहा है तो उसके यह फिर इस प्रिंकलर सिस्टम का उपयोग कर सकते हैं इस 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 सिस्टम इस मोर यूसफुल ऑन दा अनिवेन लैंड तो यह आपको कुशन पुछा है कि यह जदी अन इवेन लैंड है तो उसमें कौन सा सिस्टम लगाना चाहिए तो एंसर क्या कर देंगे आप स्प्रिंक शिस्टम लगा रहे है तो दा रही हैं इस से यहां देख सकते आगे लिखा हुआ यहां On पर दपर फिंडी कुलर fancy having rotating nozzle लगा रहता है यह दे Corps Benडी कुलर पाइप है यह प्र प्रकार से पर और यहां पर क्या रहेगा नोजल लगा रहेगा तो आप पर पेंडिकुलर जानते होंगे 90 डिग्री जो बना रहा है है यहां से उसी क्या बोल रहा है पर पेंडिकुलर पाइप्स एविंग रोटेटिंग नोजल्स on top are joined to the main pipeline at regular intervals irregular intervals में आप देख सकते हैं यहां पर यहां सी यहां से यहां इस प्रकार से एक pipe से join किया गया है when water is allowed to flow through the main pipe under pressure with the help of a pump it escapes from the rotating nozzle तो यदि pipe से पाने गया अग्दम pressure में तो यह क्या होगा nozzle rotate करना सुरू करेगा it gets sprinkled on the crops तो यह sprinkle करेगा on the तो spray word हम लोगों को नहीं यूज करना है छिड़काओ जिसको word use कहते हैं छिड़काओ on the crop as if it is raining sprinkler is very useful for sandy soil तो sprinkler का sprinkler बहुत उपयोगी है किसके लिए sandy soil के लिए है तो यह सब हम लोग question यहां पर कर सकते हैं इसके बाद आपका drip system भी भी आई है क्योंकि इससे बहुत सारे question बन सकते हैं in this system the water falls drop by drop तो drip system में water कैसे flow होता है drop by drop जबकि sprinkler system में कैसे water flow होता है sprinkle होता है sprinkle छिरकाओ टाइप का और drip system में क्या होता है drop by drop drop by drop drop से drip याद कर सकते हैं drop by drop किस में होगा drip system में just at the position of the root root में वो drop by drop जाते जाएगा पानी so it is called drip system इसे इसकों क्या बलते है drip system तो why it is called drip system because water is irrigated drop by drop it is the best technique for watering fruit plants gardens and trees तो यदी question पूछा जाए कि drip system का यूज किस चीज के लिए drip system का यूज किस चीज के लिए बहुत ही उपयोगी है तो बेस टेक्निक है watering fruit plant के लिए gardens के लिए और trees के लिए the system provides water to plants drop by drop water is not wasted at all it is born in regions where availability of water is poor तो जिस region में water बहुत कम है वहाँ पर अब देख सकते हैं drip system लगाया जाएगा और drop by drop सीधे कहां पर पानी भेज दिया जाएगा सीधे उसके roots में पानी भेज दिया जाएगा तो हम लोग अपने next topic यह बढ़ रहे हैं और वह protection from weeds तो weeds क्या होते हैं कैसे हम लोग अपने फसल को weeds से सुरक्षित कर सकते हैं यही सब बाते इसमें बताई गई है बुजो और पहली went to a nearby wheat field बुजो और पहली एक wheat field में मतलब कि वैसा field में जाते हैं जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ गेहूं लगा हुआ है and saw that there are some other plants in the field लेकिन वो wheat field में जाते हैं गेहूं के field में जाते हैं लेकिन और भी plants को देखते हैं कि बहुत सारे other plants वहाँ पर उग गए हैं तो क्या यह desirable है plant वहाँ पर उगे हुए plant क्या बहुत अच्छे हैं या फिर खराब हैं तो इन्हें ही हम लोग क्या बोलते हैं wheat बोलते हैं जो कि क्या करेंगे हम लोगों ने जो फसल लगाया है उसके nutrients को absorb करना सुरू करेंगे और हमारा फसल क्या हो जाएगा खराब हो जाएगा तो आप द सिंपल सा वर्ड रख करना है undesirable Plant तो undesirable plant है जो कि field में उग रहा है फिल्ड में grow कर रहा है that are called weeds तो यहां पर एक और वर्ड रखना रखना चाहिए आपको याद करने चाहिए तभी आप यहां पर अच्छा कर सकेंगे examination में अच्छा कर सकेंगे तो the undesired desirable plants are called weeds तो ये undesirable plant कहां grow कर रहे हैं वे crop field में grow कर रहे हैं तो फिर से हम लोग देख सकते हैं in a field many undesirable plants other word नहीं use करेंगे तो बोलेंगे in a field many undesirable plant may grow naturally along with the crop these undesirable plants are called weeds तो those undesirable plants which grow in the field are called weeds तो जो undesirable plant field में उग रहे हैं grow कर रहे हैं उन्हें हम लोग क्या बोलेंगे weeds undesirable मतलब हम लोग को desire नहीं है एक्छा नहीं है कि वो वहाँ पर उगे उससे क्या होगा वो क्या करेगा वो जैसे मैंने बताया वो हम लोग ने जो फसल को उगाया है उससे compete करेगा उस nutrients को absorb करना शुरू करेगा और हमारे फसल को दबा देगा the removal of weeds is called weeding तो ये भी भी विए क्वेशन हो गया कि weeding क्या हो गया तो the removal of weed weed के removal को हम लोग क्या बोलेंगे weeding तो removal word यहां पर आपको याद करना होगा the removal of weed is called weeding. Weeding is necessary since weeds compete with the crop plants for water, nutrient, space and light तो why weeding is very essential weeding क्यों जरूरी है क्योंकि हम लोग देख सकते हैं weeding is necessary since weeds compete with weeds compete weed क्या करते हैं compete करते हैं compete यह word आपको याद कर लिना है weeds compete करते हैं with crop plant जो crop हम लोग ने लगाया है किस चीज के लिए compete करते हैं तो water के लिए nutrition के लिए nutrients जो यहां पर लिखा हुआ है तो nutrition के nutrients के लिए ऐसा what use करेंगे हम लोग space के लिए जगा के लिए light के लिए तो water हो गया nutrients हो गया जगा हो गया sunlight हो गया इन सब के लिए corn compete करेगा weed compete करेगा और weed यदी compete करेगा तो उन सब चीजों को यह associate करेगा तो हमारा plant क्या हो जाएगा कमजोर पड़ जाएगा हमारा जो crop है वो कमजोर पड़ जाएगा that's why we need weeding हम लोग को weeding की आवशकता होती है या फिर बोलेंगे that's why weeding is very essential thus they affect the growth of the crop एक लाइन और आप लिख सकते हैं कि वो plants crop से compete करते हैं for water, nutrient, space and light and thus they affect the growth of the plant इस करन से वो plant के growth को क्या करते हैं इस करन से उनको क्या करना चाहिए हटाना चाहिए या फिर weeding का process बहुत ही जरूरी है some weeds interfere even in harvesting and may be poisonous for animals and human beings तो एक line और भी आपका आगया यहाँ पर यह आप लिखना चाहिए कि कुछ weeds जो है जब harvesting मतलब जब कटाई होगा तो उसी के साथ वो हमारे फसल के साथ चले जाएंगे और जब उनको अच्छे से अलग नहीं किया जाएगा तो वो बहुत poisonous हो सकते है और humans को और जो पशू है animals है जो उनको खा सकते है उसको क्या कर सकता है बहुत harm कर सकता है यह भी line यदि आपको ज़्यादा याद होता है तो ज़्यादा लिख लिजे तीन points लिख लिजे farmers adopt many ways to remove weeds and control their growth तो weeding के लिए farmers बहुत सारे methods का use करते है तो सबसे पहला method क्या हो गया what are the methods that farmer used for weeding तो पहला क्या हो गया tilling पहले ही tilling कर देना है मतलब beach बोने के पहले tilling कर देना है before sowing of crops helps in uprooting and killing of weeds तो uproot मतलब जो weeds है वो उखर जाएंगे और वो बर जाएंगे which में then dry up and get mixed with the soil the best time for removal of weeding is before they produce flowers and seed तो weeding का सबसे अच्छा time क्या है जब weeds में weeds मतलब क्या हो गया plants हो गया जो कि undesired plant है तो उनमें जब fruit उनमें जब flower fruit नहीं आया है तभी उसको हटा दिया जब तो ज़्यादा बहतर है the manual removal includes physical removal the manual removal includes physical removal of weeds by uprooting or cutting them close to the ground इसके बाद दूसरा क्या हो गया आपका manual removing हो गया manual मतलब हाथ की दार उसको remove किया जा सकता है manual removal includes physical removal of weeds physically remove करना है weeds को by uprooting मतलब उसके root को खाड़ देना और cutting them close to the ground या फिर उसको जड़ से जड़ के नजदीक से काट देना तो यह भी दूसरा तरीका हो गया manual removing हम लोग बोल सकते हैं तो manual removing कब होगा जब weeds आ चुके है तब लेकिन weeds आए ही ना उसके लिए हम लोग क्या करेंगे tilling करेंगे पहले ही खेत को हम लोग जोंत देंगे इसके बाद आप देख सकते हैं this is done with the help of खुर्पी तो यहां से दी question पुछा जाया कि manual removing किससे हो सकता है तो खुर्पी से हो सकता है और दूसरा क्या हो सकता है यह आपर seed drill हो सकता है तो यह दो चीज़ से manual removing क्या जा सकता है weeds are also controlled by using certain chemicals called weedicide तो तिसरा point क्या हो गया w e d i c i d e s weedicides का उपयोग तीन चीज़ हम लोग लिख सकते है tilling किया सकता है manual removing क्या सकता है और weedicide का प्रयोग किया सकता है weeding के लिए मतलब की weeds से निजात पाने के लिए तो जैसा कि weedicide क्या होता है जो weeds को मारे उसे हम लोग क्या बोलेंगे weedicide जैसे कि जो insect को मारे insecticide कहेंगे इस प्रकार से weeds को मारे उसको क्या बोलेंगे weedicide कहेंगे तो इसमें water weedicides that kills the weeds are called weedicide इसके बाद आएगा आप क्या कि एक उदारन दीजे तो 240 240 क्या एक weedicide है they are sprayed in the fields to kill the weeds they do not damage the crop crop को तो damage नहीं करते the weedicides are diluted with water to the extent required and sprayed in the fields with a sprayer is septic moins margade है जहां तो यहाँ पर क्या कर जाता है दे छक्ला कौनलाप इसको सब्सक्राइगा जेख सकते हैं यहाँ तो यहाँ क्या मर जायगा weedز मर जाएगा लेकिन आपका plant बचा यहाँ क्रॉब बचा रहा है तो यहाँ श्प्रे देख सकते हैं legit यह तिपिस्ट ऐड दिया और तके वाम चुने जो इडिज़ सक्टेक भार कर रहा है तो जो इडिज आसे बन São यूज इस वेरी केरफुली दे शुड कवर देर नोज एंड माउथ विथ पीस ओफ क्लोज दूरिंग इस प्रेंग ऑफ दिस केमिकल तो आप देख सकते हैं यहां पर जो वीडी साइड का छिड़काओ है कब किया जाएगा जब वह जो वीड है उसमें फ्लावर नहीं आए है उसके पहले ही उसमें वीडी साइड का छिड़काओ कर दे जाएगा यह पहला पॉइंट दूसरा जब इस प्रे का छिड़काओ कर आता है तो यह तो बहुत हार्मफुल है हुमन बॉडी के लिए तो मुह पे कपड़ा लगा के ही इसको इस प्रे करना चाहिए क्योंकि यह ह समझना चाहिए कि फार्मर्स हमारे लिए कितना हार्डवर करते हैं कितने बिमारियों से जूजते हैं फिर हमारे लिए भोजन का इंतजाम हो पाता है और हम लोग आराम से बैठ के उस भोजन को खाते हैं तो किसान का हम लोगों को हमेशा सुक्रिया आदा करना चाहिए यह भी आपको नहीं भूलना चाहिए क्योंकि आप देख रहें कितने harmful chemicals से वह हमेसा जूजते हैं उन harmful chemicals से बहुत प्रकार की बीमारिया भी हो सकती है तो इस प्रकार से यह topic यहां पर खतम हो रहा है अब हम लोग पढ़ेंगे next topic वह है harvesting तो आप देख सकते हैं हमारा जो last second last topic है औ उसके बाद हम लोग irrigation करते हैं fertilizer का use करते हैं और हम लोग एकदम धीरे अब अपने last topic यह आ गये हैं और यह है harvesting तो harvesting वह time है जब हम लोग अब फसल को काटेंगे इसका मतलब जब फसल तैयार हो जाएगा तो उसको काटा जाएगा harvesting of crop is an important task यह भी बहुत important task है the cutting of crop after it is mature is called harvesting तो यहाँ पर आप देख सकते हैं what आपको याद कर लेना है cutting the cutting of crop question क्या आएगा what is harvesting तो आपको क्या करना है cutting of crop या आप बोल सकते हैं cutting of mature crop तो यहाँ पर mature word याद करना है मतलब crop जब बड़ा हो चुका है उससे grain समलों को निकालना ह है तो उस ट्राइब में जब उसका cutting किया जाएगा उसी को हम लोग क्या बोलेंगे harvesting तो cutting of crops after it is mature it is called harvesting इसे हम लोग क्या बोलते हैं harvesting in harvesting crop are pulled out or cut close to the ground तो इसमें अब लोग दो प्रकार से harvesting कर सकते हैं तो यदी मान लीजिए कि यह पौधा है तो इसको या तो pulled किया सकता है मतल जा सकता है it usually takes three to four months for a cereal crop to mature तो आप जानते हैं कि अलग अलग जो crop होते हैं उसका जो life span है वो अलग-अलग होता है तो कुछ क्या होंगे तीन-चार महीने में mature हो जाएंगे कुछ को छे महीने लग सकता है और कुछ ऐसे crop होते हैं जिनको सालों टाइम लग सकता है तो आप द पता है था आपको धान हो गया गेह हो गया जो अनाज है उसे हम लोग क्या हो लेंगे सीरियल तो सीरियल क्रॉप को मैचियोर होने में कितना टाइम लग जाया तो तीन-चार महीने में वो मैचियोर हो सकते हैं और उनको हार्वेस्ट किया चाह सकता है तो हर्वेस्टिंग सि in our country is either done manually by sickle or by machine called harvester. तो harvesting दो तरीका से किया जा सकता है, जो कि यहाँ बताया जा रहा है, पहला क्या हो गया, manually, manually मतलब हाथ के जोरा किया सकता है sickle से, sickle आप देख सकते हैं, हाँ सुअ जिसको हम लोग बोलते हैं, तो सिकल के द्वारा किया सकता है इस प्रकार से ऐसे काट-काट के किया सकता है और दूसरा होता है हार्वेस्टर तो यहाँ पर पहले आपको क्या लिख देना है सिकल और दूसरा क्या हो गया हार्वेस्टर इस प्रकार से हम लोग हार्वेस्टिंग को हार्वेस्टर के द्वा कि ये अपने उसके जड़ से थोड़ा सा उपर काट के ले आया और काट के लाया और अपने घर के पास कोई field में आपने उसको रख दिया तो अब उसको हम लोग second strip क्या करेंगे उसमें से धान में से हम लोग क्या करेंगे चावल के दाने को निकालेंगे तो वही हो गया यहाँ पर आप देख सकते हैं तो in the harvested crop the grain seeds need to be separated जो grain का seed है उसको हम लोग क्या करना पड़ेगा separate करना पड़ेगा from the chaf तो आप देख सकते हैं जो भूसी है उससे grain को क्या करना है अलग होना है और उसी को हम लोग क्या वोलेंगे threshing तो यहाँ से question आजाएगा what is threshing तो threshing क्या हो गया जब हम लोग चाफ से क्या करेंगे grains को अलग करेंगे the separation of grains from the chaf सीधे answer कर सकते हैं separation separate words से क्या use करेंगे separation of grain separation of grain from chaf मतलब क्या हो गया भूसी तो separation of grain from the chaf is called threshing इसी को हम लोग क्या बोलते हैं threshing this is carried out with the help of machine called combine which is in fact a combined harvester and thresher तो आप देख सकते हैं आज जो हम लोग threshing का कार करते हैं वह combine के द्वारा करते हैं यह ली question पुछा जाए कि यह machine का नाम बताओ जिससे threshing किया जाता हो नाम क्या है combine combine का function क्या है तो वह harvester के रूप में भी किया जाता है उसका उसका use और thresher के रूप में भी किया जाता है तो यह आपका यहाँ पर answer आप कर सकते हैं यह देखी यही है combine यहाँ पर machine को दिखाय गया है अब आप दिख सकते हैं after harvesting sometimes stubs are left in the field तो आप यह harvesting करेंगे तो उपर से काट कर यदी लाते हैं तो बहुत सारा उसमें stubs क्या होता है फिल्ड में बच जाएगा which are burned by farmers जिसको farmer क्या करते हैं जला देते हैं पहली is worried she knows that it cause pollution तो यह जो हम लोग उसको काट के जलाते हैं मतलब काटने के बाद harvesting के बाद जो खेतों को जला दिया होता है वह बहुत ही हानीका रख होता है बहुत ही pollution अगर्व होता है तो दिल्ली के एरिया में आप जानते हैं कि जो pollution होता हुता है ठंडे के दियों में वहाँ पर इसका बहुत बड़ा एक क्या काउस हो सकता है पॉलिशन काउस हो सकता है इट में ऑल्सो कैज फायर एंड डैमेज दो क्रॉप सलेंग इन दा फिल्ड तो यदि क्रॉप को फिल्ड में रखा गया है काटने के बाद जानते हैं कुछ समय तक उसको जमा करके माल लीजिए धेर बना कर रखा जाता है तो जलने का भी संभावना हो सकता है फार्मर्स विट स्मॉल होल्डिंग ऑफ लैंड डू दा सेपरेशन ऑफ ग्रेंस एंड चाफ वाई विनोइंग तो आप देख सकते हैं जो छोटे फार्मर है उनके पास यदि मसीन नहीं है तो विनोइंग के द्वारा वो क्या करते हैं चा करते हैं उसमें हम लोग यहां पर चाफ के साथ जो ग्रेंग है उसको डाल देते हैं फिर इसको विनोइंग करते हैं मतलब हवा के हवा जो है क्या करेगा उसमें से चाफ को अलग कर देता है और जो बच जाता वो क्या होता है ग्रेंग होता है तो इसको आफ विनोइंग कहत और अब हम लोगों को आता है अपना नेक्स टॉपिक और यह हार्वेस्ट फेस्टिबल तो हार्वेस्ट फेस्टिबल जब हार्वेस्टिंग के समय आप जानते हैं कि इंडिया में बहुत सारे से त्योहार है जो कि हार्वेस्टिंग के समय मनाई जाते हैं यानि कि जब तो तीन चार महिने के मेहनत के बाद एक दिन आएगा जहां पर हर्वेस्टिंग हो सकता है तो जब किसान अपनी खेतों में जाता है तो लह लहाते हुए फसलों को देखता है तो आप देख सकते हैं golden fields मतलब जब वहाँ पर उस टाइम आप खेत को देखेंगे तो वहाँ पूरा एकदम वह सुखा सुखा लगेगा लेकिन वहाँ पर जो crop होंगे वह एकदम golden color में आपको दिखेंगे मतलब किसान को इसको दे की बहुत खुशी होता है अपने फसल को जब वह देखता है कि उसका फसल काफी अच्छा हुआ है the effects of the past season have born fruit and it is time to relax and enjoy a little तो यही time होता है the period of harvest is thus the great joy and happiness in all parts of India तो आप देख सकते हैं men and women celebrate it with great enthusiasm special festivals associated with harvest यहां से दिया आपको question आएगा कि which are the special festivals associated with harvest season तो आप कुछ नाम लिख सकते हैं जैसे कि पोंगल है, बैसाखी है, बीहू है यह सारा क्या है और भी नाम आप देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है तो यह सारे क्या है बहुत ही important festival है जो कि किस से related है harvesting season से, harvest से related है मतलब जब खेतों में से अनाज को, अनाज नहीं word use करेंगे तो बोलेंगे कि crop को काट कर, जब किसान अपने घरों में ला रहा है तो वो काफी खुश है और उस खुश हाले में वो क्या करता है, वो festival को मनाता है तो आप इन festivals का नाम लिख सकते हैं अब जब हम लोग grains को उस crop से अलग कर लेते हैं तो अब हमना जो नया चीज़ आता हुआ है, storage उसको सही से store किया जा सके तो यहाँ पर आप देख सकते, storage of produce is an important task if the crop grains are to be kept for longer time, they should be safe from moisture तो यदि यह जो आप grains जो आपने उगाया है, crop grains उगाया है अब यहाँ पर crop word use नहीं करेंगे, हम लोग grain word use करेंगे तो grain जो हम लोग ने उगाया है, उसको क्या करेंगे हम लोग को safe रखना पड़ेगा ताकि वो ज़्यादा दिनों तक टिक सके और उसको हम लोग उपियों में ला सके तो यह जो grains है, उसको हम locate for longer time, they should be safe from moisture, insects, rats and microorganisms यहाँ से दी question आएगा कि अब दी crop grains को किन किन चीजों से बचाना चाहिए तो सबसे पहला चीज तो हो गया moisture, क्योंकि यह moisture की जगह जहाँ पर ज्यादा moisture है, वहाँ पर moist condition में आप रखेंगे तो grains क्या हो जाएंगे, खराब हो जाएंगे, उसमें microorganism का हमला हो सकता है, और वो क्या हो सकता है, सड सकता है इंसेक्ट के द्वारा आपको बचाना पड़ेगा, रैट्स के जड़ा बचाना पड़ेगा, तो यह आप देख सकते हैं, moisture से, insects से, rats से, और microorganism से आपको क्या करना पड़ेगा, इसका सुरक्षा करना पड़ेगा तो जानते हैं कि जो fresh crop होता है, fresh crop grain होता है, वो क्या होता है, उसमें बहुत moisture होता है, इसलिए आपको क्या करना होगा, उसको सुखाना पड़ेगा इफ freshly harvested grain seeds are stored without drying, तो सुखाना वर्ड को यहाँ पर drying वर्ड यूस किया गया, उसको आपको याद करना पड़ेगा, they may get spoiled or attacked by organism losing their germination capacity, तो यदि उसको भीना सुखाया आप रखेंगे, तो वो बहुत सारे उसमें, जो microorganism है, वो attack कर सकते हैं, और उसको spoil कर सकते हैं, जिससे की फ पाएंगे, उसमें germination फिर नहीं हो सकेगा, hence before storing them, the grains are properly dried in the sun to reduce the moisture in them, तो यहाँ से question हैगा, why the grains are dried before storage, grains को restore करने के पहले dry क्यों करना चाहिए, तो उसका answer आप 2-3 points में यहाँ लिख सकते हैं, जो कि यहाँ पर मैंने बताया, this prevents the attack by insect, pest, bacteria and fungi, तो आप देख सकते हैं, यह क्या क करेगा, attack, pest के attack से बचाएगा, bacteria के attack से बचाएगा, और fungi के attack से बचाएगा, जिससे की आपका जो अनाज है वो सड़ेगा नहीं, farmer's store, grains in jute bags और metallic bins, however large scale storage of grain are done in silos and granaries, तो granaries और silos में ज्यादा storage किया जा सकता है, to prevent them from pest like rats and insects, तो आप देख सकते हैं, कि यदि पूछा जाएगा, large scale storage of grain कहा होगा, तो silo का नाम लिख देना है आपको, और granary का नाम लिख देना है, तो silos और granaries में क्या होता है, इनका storage होता है, तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं, dried neem leaves are used for storing food grains at home, for storing large quantities of grains in big go-downs, specific chemicals treatments are required to protect them from pest and microorganism, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो storage हो रहा है, grains का large scale में हो रहा है, तो उसको हम लोग microorganism से, pest से protect करने के लिए क्या क्या कर सकते हैं, तो उसमें neem का हम लोग पत्ती डाल सकते हैं, dried neem leaves का प्रयोग किया जाता है, तो पहला क्या होगा, dried neem leaves का प्रयोग किया जाएगा, और दूसरा क्या होगा आप देख सकते हैं specific chemical treatment दिया जाएगा chemical treatment तो dried neem का प्रयोग है जाएगा chemical treatment दिया जाएगा जिससे की जो micro organism है और paste है वो उस पर attack ना कर सके और हमारा जो grains है जो अनाज है वो क्या हो सही सुरक्षित रह सके तो आप देख सकते हैं you must have seen that like plants animals also provide us with different kinds of food तो आप जानते हैं कि हम लोग जो अपना भोजन करते हैं तो food हम लोग को कहां से मिलता है तो food हम लोग को plant से भी मिलता है और animal से मिलता है जैसे कि आप जानते हैं कि जो grains है वेजटेवल्स हैं पल्सेज हैं वो हम लोग को plant source से मिलता है लेकिन आप देखेंगे कि milk है वह कहां से मिलेगा काउ से बफैलो से मिलेगा जबकि आप देखेंगे एग है वह हिन से मिलेगा फिर आप देख सकते हैं कि fish है उससे हम लोग को मांस मिलेगा तो इस प्रकार से आ दूसरा क्या हो जाएगा एनिमल सोर्स तो एनिमल सोर्स से भी हम लोग को फूड बिलता है वे अब जस्ट इन दैट दा प्रोसेस ऑफ क्रॉप प्रोडक्शन इन वर्ल्स अनमबर ऑफ स्टेफ्स लाइक सेलेक्शन ऑफ सेड शोईंग इडिस सिमलर्ली एनिमल्स रियर्ड और इन फर्म्स हैब टू भी प्रोड़ फूड शेल्टर एंड कियर तो जो एनिमल को भी हम लोग पाल रहे हैं उसको हम लोग बोलते हैं एनिमल हस्मेंटरी वह आगे क्लास में पढ़ेंगे उसमें भी बहुत सारे चीजों का ध्यान दिया सकता है तो प्रोपर रेरिंग हो क्या कर रहे हैं when this is done on a large scale it is called animal husbandry तो animal husbandry में हम लोग क्या कर रहे हैं रेरिंग ओफ रेरिंग ओफ क्या कर रहे हैं animals with proper क्या कर रहे हैं food shelter and care तो जब हम लोग रेरिंग ओफ एनिमल करेंगे बहुत अच्छे से देख भाल करेंगे उसके प्रोपर फूड का प्रोपर शेल्टर का और प्रोपर केर का ध्यान प्रोपर केर किया जाएगा तो उसे ही हम लोग क्या वोलेंगे animal husbandry तो यह सब चीज़े यहां पर बताए गए थी इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि आपका यह चैप्टर समाप्त होता है fish is good for health we get cod liver oil from fish which is rich in vitamin D तो आप इसको याद कर सकते है कि cod liver oil कहां से मिलेगा fish से जो की rich in vitamin D है तो मिल रहा हूं आपसे next video में यह चैप्टर समाप्त हुआ next chapter में मैं आपको इसके next chapter को लगातारी पढ़ा दे रहा हूं तो आप comment करके बताई कि आपको सारा चीज़ समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है आपको कौन-कौन से और subject पढ़ने कौन-कौन से और topics पढ़ने यह भी आप बताईए धन्यवाद